यंग जनरेशन मेरे पास आती है, कहते हैं अंकल हम भी करना चाहते हैं।
हम्म।
मैं उन्हें बिल्कुल मना करता हूँ। क्यों, किस लिए?
हम्म। बदन है मिट्टी का, साँसें सभी उधार हैं, घमंड सिर्फ इस बात का कि यहाँ सभी किराएदार हैं।
सरकारें हम लोग चुनते इसलिए कि ये सारे काम सरकारों को करने चाहिए, कोई कोई सी भी सरकार हो।
हम्म। जीवन अनूप खन्ना की नज़र में क्या?
आप किसी को कोई भी चीज फ्री में मत दीजिए, उससे छोटा सा काम कराइए।
हम्म। क्या कभी आपका वास्ता ऐसे लोगों से पड़ा है कि जिन्हों को इरिटेशन हुई हो आपके काम से?
आपको अपने अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए।
हम्म।
दुनिया क्या कहेगी कहती रहे यार। हम बताते हैं कि एक आम आदमी भी इन चीजों को कर सकता है। जीवन में एक तो निराशा बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, मस्ती के साथ रहिए।
हम्म। बहुत शौक था मुझे सभी को खुश रखने का, पता तब चला जब ज़रूरत पड़ने पर खुद को अकेला पाया।
अकेला।
जग में तीन चीज़ें बड़ी महान, जिनकी उंगली पर नाचे इंसान। आम आदमी के बस यही अरमान, रोटी, कपड़ा और मकान। मैं यहाँ पर एक चीज़ और इसमें ऐड करूँगा, क्योंकि अब तीन नहीं चार की ज़रूरत है, इसमें दवा भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा फरिश्ता आ जाए जो आपको केवल मात्र पाँच रुपए में एक ऐसी थाली दे दे जो देसी घी की बनी हुई हो, देसी घी का खाना हो, दाल रोटी के साथ में मिठाई भी उसके अंदर में लाजवाब हो, तो फिर कहने ही क्या। जी, ये मैं हकीकत की बात कर रहा हूँ। और आज इस पॉडकास्ट में द पॉइंट ऑफ व्यू में आपकी जो मुलाकात मैं करवाने जा रहा हूँ, ऐसी ही शख्सियत से करवाने जा रहा हूँ। हालाँकि ये शख्सियत किसी पहचान की मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी मेरा ये फ़र्ज है कि आपको उनसे रूबरू करवाऊं। आज हमारे साथ इस पॉडकास्ट में मौजूद हैं अनूप जी, अनूप खन्ना जी, जो कि पाँच रुपए में dadikirasoi चला रहे हैं। साथ ही एक ऐसी पारी उन्होंने जीवन की खेली है जिसके अंदर में ना सिर्फ वो गरीबों की मदद कर रहे हैं, कोई भी जाकर के वो पाँच रुपए की थाली खा सकता है, दवा सस्ती ले सकता है, कपड़े ले सकता है। यहाँ तक कि मैंने ये सुना है कि लहंगे अगर चाहिए हो, किसी नवविवाहिता का अगर विवाह होने जा रहा है तो उसको अगर लहंगा भी चाहिए हो तो वह लहंगा भी आप इनसे ले सकते हैं। बहुत बहुत स्वागत है अनूप जी आपका।
नमस्कार जी, नमस्कार।
बहुत सुना dadikirasoi के बारे में, काफ़ी चर्चाओं के अंदर रही और इसको लेकर के आप भी काफ़ी चर्चा में रहे हो। एक लंबी जर्नी आपने तय की है। मेरा पहला आपसे सवाल यही है कि ये जो पाँच रुपए में आपने देसी घी से बनी हुई, क्योंकि आजकल तो पाँच रुपए में ब्रेड का एक सिंगल पीस भी नहीं आता, वो भी अब बड़ा महंगा हो गया है, और ऐसे दौर के अंदर में आप देसी घी से बना हुआ खाना सर्व कर रहे हैं, ये ना सिर्फ गरीबों के लिए है बल्कि मुझे लगता है कि उन नए जो कमर्स देश के पता नहीं कौन-कौन से कोने से आते हैं और यहाँ पर आकर के स्ट्रगल करते हैं, उनके लिए भी एक बड़ी राहत की बात। कहाँ से आया ये आपको आइडिया?
<laughs> आपने दौर की बात करी तो मैं कहूँगा ये हमने 2015 में शुरू करा था, तो पुराने दौर में।
अच्छा। जी, जी, जी।
<laughs> अब दौर बदल गया है। <laughs> उस दौर में क्या हुआ कि दो तरह की चीज़ें होती हैं। देखिए, दो तरह के लोग होते हैं, या तो जैसा समाज चल रहा है वैसा चलने दिया जाए, या फिर आप उसमें कुछ कंट्रीब्यूट करने की मादा रखें, कुछ एग्जाम्पल सेट करें जिसको देख के लोग प्रेरित हों। दो तरह की चीज़ें होती हैं।
बिल्कुल।
आप भी ट्रैफिक में जाते होंगे, आपको कई बार लगता होगा यार ऐसा क्यों हो रहा है, इसको ऐसा करना चाहिए। अब आपके पास सोर्स नहीं है, आपके पास वो नहीं है, आप अपने बैठ जाते हैं। आपने देखा घरों के अंदर भी बाहर गड्ढा हो जाता है तो आप अथॉरिटी को चिट्ठी पे चिट्ठी लिखते, कितना पाँच सौ रुपये का खर्चा नहीं होता अपना, दो चार आदमी इकट्ठे हों गड्ढा भर दें।
हम्म।
तो I mean फिर उसके बाद में कहें कि देखिए हमने भरा।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये ये एक थॉट प्रोसेस हमेशा रहता है। तो ये जो सरकारें हम लोग चुनते इसलिए कि ये सारे काम सरकारों को करने चाहिए, कोई कोई सी भी सरकार हो।
हम्म।
आपने देखा मेरे जैसे पता नहीं कितने सोशल वर्कर हैं जो कि तरह तरह के नए नए काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
क्यों करते हैं? ये तो सारे सरकारों के काम है, वो लोग नहीं करते, इसलिए हम मजबूर होके हम बताते हैं कि एक आम आदमी भी इन चीज़ों को कर सकता है।
हम्म, बिल्कुल। हम्म।
तो उसको करने के लिए आ, या तो बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म हो या छोटा सा, तो कहीं ना कहीं जरिया मिलता है।
हम्म।
तो एक बार ऐसे ही हम लोग बैठे हुए थे, मेरी मदर की थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी, तो उन्होंने कहा मेरे हिस्से का खाना किसी गरीब को दे दिया करो।
हम्म।
तो मेरी लड़की के मुँह से निकला, कहने लगे पापा दादी की इच्छा है dadikirasoi शुरू करते हैं।
हम्म, बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया आइडिया भाई।
हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा मम्मी क्या, तो बोले एकदम से खिचड़ी वगैरह शुरू कर देते हैं बनाना, और तुम एक साथ में हरी मिर्च वगैरह दे देना।
हम्म।
मैंने मम्मी हरी मिर्च तो नहीं, उसके साथ अचार वगैरह रख देते हैं।
हम्म।
तो बहुत छोटे स्केल पे हम लोगों ने, अच्छा मैंने कभी ज़िंदगी में, मैं ख़ानदान का इकलौता लड़का होता था तो कभी प्याज भी नहीं काटा, कुछ नहीं करा, हमें पता नहीं, जैसे आपको भी नहीं पता होगा मेरा ख्याल है, हाँ कोविड ने सिखा दिया होगा कोविड काल में।
हम्म। बिल्कुल। <laughs> जी।
तो वो एक अलग बात है, उससे पहले किसी को कुछ नहीं पता था। तो मैंने कहा ये कह तो दिया होगा कैसे, लेकिन मैं कहता हूँ सच्चे मन से अगर आप किसी काम को कर रहे हैं तो ऊपर वाला रास्ते अपने आप बनाएगा।
हम्म।
तो हमारे पीछे ही एक नंदू नाम का होता था, कुक था, वो हमारे यहाँ दवाई लेने आता था। इत्तेफाक से शाम को आया, मैंने कहा यार नंदू ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है, तो जिसको जो काम आता है वो बड़ा आसानी से करता था। बोले ये तो दो मिनट का काम है।
हम्म।
<laughs> यार दो मिनट का बता दे भी कैसे होना है।
हम्म।
बोला एक भगवान ले आइए, बारदाना बोलते हैं, उन्होंने सारा लिखा। तो यहाँ हरौला जाके हम लोगों ने सारा सामान खरीद के लिया है, गैस वैस ये और वो जो उसने लिख के दी थी। और इत्तेफाक से इक्कीस अगस्त मेरा जन्मदिन होता है, तो ये चौदह पंद्रह अगस्त के आसपास की या सोलह अगस्त के आसपास की बात होगी।
अच्छा जी।
तो मम्मी ने कहा कि जब कर ही रहे हो तो अपने जन्मदिन पे करो, तुम्हें याद भी रहेगा कि किस दिन शुरू कराए।
हम्म। हम्म। किस दिन शुरू किया? जी।
तो ये बारदाना वगैरह जब सारा आ गया वहाँ पर, तो <clears throat> अब ये 21 अगस्त हम लोगों ने इसलिए फिक्स करी कि मेरा जन्मदिन होता है। मम्मी ने कहा कि तुम्हारे को याद भी रहेगा कि किस दिन तुमने शुरू करा था।
हम्म। हम्म।
तो बस 21 अगस्त को हम लोगों ने खिचड़ी बनवाई थी और अचार था, यही हम कर सकते थे कि छोटा सा बजट था। और चूँकि मैंने बताया मेरा सोशल सर्किल बहुत बड़ा था, तो पहले दिन ही काफ़ी लोग आए, सबने अप्रिशिएट करा।
हम्म हम्म।
अब सवाल सबने कहा भाई खन्ना साहब ये पाँच पाँच रुपये क्यों ले रहे हैं? मैंने कहा देखो मेरी एक शुरू से रहा है, किसी को कभी भी कोई भी चीज़ फ्री में नहीं देनी चाहिए।
हम्म।
एक आदमी का अपना आत्मसम्मान रहता है, उसको ये लगना चाहिए यस मैं कुछ दे रहा हूँ तब मैं ले रहा हूँ।
हम्म तब मैं ले रहा हूँ।
मैं तो हमेशा इस चीज़ के शुरू से right from the day one खराब, आप किसी को कोई भी चीज़ फ्री में मत दीजिए, उससे छोटा सा काम कराइए।
हम्म। हम्म।
आपके यहाँ कोई भीख मांगने भी आता। अब आपने देखा ये ये कंसेप्ट बच्चों में भी जो रेड लाइट पे मांगते थे, पहले भीख मांगते थे, अब उन्होंने कुछ सामान बेचना शुरू करा।
जी जी जी।
तो ये ये आया कि मेरे जैसे पता नहीं कितने लोग हैं जो भीख नहीं देना चाहते हैं, वो कहते हैं काम करो और पैसे।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो यही चीज़ आई थी। तो एक ऐसी रकम फिक्स करना चाह रहे थे कि जो कि कम भी हो, आदमी इजीली अफोर्ड कर सके, उसका स्वाभिमान भी रहे, और पाँच रुपये फिर निकल के आई कि ऐसी रकम रखनी चाहिए।
हम्म।
अब खाने की बात आई कि खाना कैसा होना चाहिए, तो हमने घर में ही बैठ के ये सब डिस्कस करा था कि खाना कम से कम नहीं, खाना देना कोई मुश्किल काम नहीं है, और पाँच रुपए में देना मतलब कोई मुश्किल काम है ही नहीं।
बिल्कुल। हम्म।
अच्छी क्वालिटी का, बढ़िया क्वालिटी का, फाइव स्टार क्वालिटी का खाना देना ये बहुत मुश्किल काम है।
हम्म।
आप आप रोजाना किसी को आलू पूरी तो दे नहीं सकते, रोजाना खिचड़ी भी नहीं दे सकते हम।
बिल्कुल ठीक है। हम्म।
लेकिन जब हमने शुरुआत करा था तो हमारे दिमाग में अब तो खैर दस साल होने को आ रहे हैं, तो मतलब ये सारी चीज़ें हैं कि हम क्या क्या इसमें प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन उस टाइम ये था यही देना शुरू कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
तो जब खिचड़ी से शुरुआत करी गई तो ये धीरे धीरे नेचुरल है, और जैसे हिंदुस्तान की परिपाटी है, लोगों ने कहा अरे नौटंकी है, दो दिन चलेगा, चार दिन चलेगा, कहाँ चल पाएगा।
हम्म। हम्म।
तो सड़क पे ही लगाते थे अपनी दुकान के सामने, मेरा दवाइयों का व्यवसाय है तो उसी के ठीक सामने अपने लेके लगा देते थे।
हम्म।
तो धीरे धीरे देख लोगों ने देखा यार ये हफ्ता भी हो गया, दस दिन भी हो गए, पंद्रह दिन भी हो गए, अब ये तो चलता ही जा रहा है मामला।
हम्म। हम्म, ठीक बात।
तो यहाँ मैं थोड़ा सा और भी जोड़ना चाहूँगा कि हम जब पार्क में बैठते थे, मैंने जब शुरुआत करी तो मैंने कहा यार ऐसे ऐसे करना है, तो सब बोले यार खन्ना जी हम भी आएंगे, हम भी आएंगे, हम आपका साथ देंगे। तो पहले दिन तो सब आए, दूसरे दिन मैंने कहा मनचंदा साहब आप कहाँ, सॉरी
हम्म। हाँ हाँ, आप र- आ- आ- आप आर- उदाहरण ले सकते हैं, उदाहरण ले सकते हैं।
मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, आपका ले रहा हूँ,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, उदाहरण ले सकते हो जी, कोई बात नहीं।
आप बुरा नहीं मानेंगे इसलिए।
जी जी जी।
तो मनचंदा साहब बोले, कहने लगे साहब मैं, मेरी सेल टैक्स की डेट है।
हम्म।
एक दूसरे साहब बोले आज मुझे बैंक जाना है। तीसरे ने कहा, अब मैं धीरे धीरे मैंने कहा ये ये तो जो दस बारह आदमी की टीम थी ये तो धीरे धीरे छिन भिन हो रही है, अगर मेरे को चलाना है तो इसको सबसे बढ़िया तरीका रहेगा पेड एम्प्लॉइज रहने चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर तीसरे चौथे दिन ही सबके आगे हाथ जोड़े गए और सबसे ये कहा कि भाई अब हम पेड एम्प्लॉइज रख के इस काम को करना चाह रहे हैं, सो that ये काम तो चले कम से कम।
राइट।
तो ये मेरे जीवन का बहुत बड़ा डिसीजन था और बहुत अच्छा डिसीजन रहा। और उस बहाने अब उससे क्या फ़ायदे हुए कि मैं उन्हें डिक्टेट कर सकता था। आप आते हैं, अगर आप मेरे साथ हैं, कोलीग हैं, तो मैं आपको डिक्टेट नहीं कर सकता।
हम्म। डिक्टेट नहीं कर सकते, बिल्कुल।
और डिक-, और डिक्टेट करने का मतलब ये रहता है कि भाई प्लेट यहाँ पे ऐसे क्यों रखी, या वहाँ पे मैंने डिसिप्लिन बनाया।
हम्म।
अब सवाल इस चीज़ से रहा कि जैसे मैंने बताया मैं सोशल सर्विस में पहले भी काफ़ी इधर उधर रहा था, तो एक बार हम वैसे ही ट्रैफिक कंट्रोल कर रहे थे, तो एक बंदे ने गाँव के ही थे वो, तो कहने लगे इधर आ भाई, तू तू कहीं का दरोगा लग रहा है क्या, तो तेरा पावर क्या है, तू किस हक से कह रहा है कि मुझे ऐसा करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
मैं रियली मेरे को लगा कि यार ये जो हम जो सारे काम कर रहे हैं, पावर तो कुछ है नहीं हमारे पास, हम क्यों कर रहे हैं और किस हक से कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये ये बात दिल में खटकती रही कि कुछ ना कुछ हमें ज़िंदगी में मौका आएगा तो कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे कि इस चीज़ का बदलाव कैसे लाया जाए।
हम्म। हम्म।
तो जब ये पाँच रुपए का खाने के हुआ तो लोग बहुत ज़्यादा, भाई सस्ता खाना था, ये अच्छा खाना था, धीरे धीरे माउथ पब्लिसिटी होती है, लोग, हमने 200 250 आदमी से शुरू करा था, 500 600 700 तक गए, तो अभी भी 400-500 आदमी डेली खाना खाता है, वो एक अलग चीज़ है।
अच्छा। हम्म।
तो अब मुझे लगा कि अब मैं इस पोजीशन में आ गया हूँ कि दरोगा बन सकता हूँ अपने आप।
अच्छा, ठीक है।
<laughs> तो अब मुझे तो सिविक सेंस जो छूट गए थे वो देने चाहिए।
हम्म। हम्म।
जैसे मेरी दवाई की दुकान है, वहाँ मैंने कहा कि थैला नहीं दूंगा मैं, पॉलीथीन बिल्कुल तो मतलब ही नहीं है, कागज़ का भी नहीं दूंगा।
हम्म, हम्म। हम्म।
बहुत लोग गुस्सा करे।
हम्म।
अब फिर से मनचंदा साहब आए हमारी दुकान पे, कहने लगे भाई ऐसी पहली दुकान है कि साहब क्यों नहीं दे रहे आप?
हम्म।
तो भाई मैं नहीं दे रहा क्योंकि आपको कपड़े का थैला घर से लाना चाहिए। मेरे दादाजी लाते थे, मेरे पिताजी लाते थे, मेरी जनरेशन ने बिगाड़ा, मैं ही सुधारूंगा।
हम्म, ठीक है।
तो अब धीरे धीरे उनको बुरा, बुरा भी लगता था कि अपने साथ लेके जा रहे हैं, मैं गाड़ी तक उनको छोड़ने जा रहा हूँ, थोड़ा सा पेन जरूर लगता है। लेकिन मैंने ये माना कि जब आदमी को लगता है ना कि यार ये सही चीज़ बोल रहा है तो गुस्सा भी प्यार
और उसी टाइम वो, वो, वो उड़ जाता है जी, बिल्कुल ठीक बात है।
उड़ जाता है। और आज की डेट में 99% लोग अपने घर से जब थैला लेके आते हैं, कहना है खन्ना जी कुछ सिखाया नहीं सिखाया, थैला लाना सिखाया, ये सबसे बढ़िया काम करा।
हम्म। ठीक है, बिल्कुल।
तो आप जो मैं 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 कहाँ बदलाव चाहता हूँ, मैं दवाइयाँ सस्ती दे रहा हूँ, लेकिन उसके साथ साथ एक सिविक सेंस भी देने की कोशिश कर रहा हूँ।
हम्म।
क्योंकि आपने देखा जिस टाइम पॉलिथीन इरेडिकेशन का काम करते हैं, लोग कहते हैं हमने इतने थैले बांटे, हमने इतने थैला बांटना कोई सोल्यूशन ही नहीं है।
हम्म।
जैसे आप ट्रैफिक के अंदर, ट्रैफिक में अगर आपने चालान कर दिया, वो कोई सोल्यूशन ही नहीं है।
हम्म।
मैंने तो कहा है हर जगह, मेरे को एक बार ट्रैफिक की बात आ रही थी, मैंने कहा कि आप एक दो किलो जमाना बदलो।
सोच बदलो जमाना बदलेगा।
मैंने कहा हमारी जब स्कूल क्लासेस होती थी तो टीचर जो है कान पकड़ के बाहर खड़ा कर देती थी।
हम्म।
वो सजा सबसे इसलिए महंगी लगती थी कि पूरा स्कूल पता लग जाता था आज खन्ना साहब <laughs> बाहर कान पकड़ के अनूप खड़ा हुआ है।
बारह है। हाँ।
और बाहर बहाने इतनी शर्म आती थी।
हाँ।
टीचर से हम कहते थे हमें अंदर कितना मान लो, बाहर मत खड़ा करो। अब आपने चालान कर दिया, यहाँ तो ऐसे पैसे वाले उन्होंने दो हज़ार रुपये निकाल के दिए आपको, फिर वो अगले दिन उसी स्पीड में चल रहा है।
ठीक है।
आप कहिए ना आप यहाँ खड़े हो जाइए जरा दस मिनट, ये आपकी सजा है।
हम्म। ठीक है।
वो सजा वो जिंदगी में दोबारा से नहीं करेगा। मतलब I mean ये ये मेरा अपना मानना है थोड़ी सी।
right, agreed. हम्म।
तो वहाँ पर हमने इन चीज़ों को थोड़ा सा बदलाव लाने की कोशिश करी। जैसे गाड़ी पार्किंग में ठीक से लगी होनी चाहिए। अब मेरे यहाँ ये कभी बिल्कुल स्मूथ पार्किंग मिलेगी, लाइन में लगे होने चाहिए, पाँच रुपये का सिक्का आपके हाथ में होना चाहिए।
हुँ, हुँ।
आप अरे बहुत मतलब गाड़ी में तो आते हैं और उसके साथ थ्री व्हीलर्स होते हैं, रिक्शा होती है, उनका भी जिगजैग में हो जाता ना, तो वो सारी चीज़ें नहीं, आप बिल्कुल स्मूथ लगी होंगी वहाँ पर।
गाड़ियों पर भी आते हैं खाना खाने? हुँ। हुँ, हुँ। राइट, राइट। हुँ।
बल्कि कभी आप ट्राई करिएगा तो हमारे यहाँ आएंगे, उल्टा लगाएंगे ना तो रिक्शा वाला कहेगा भाई साहब जरा गाड़ी ठीक से लगाइए।
हुँ।
मैंने उन्हें एक चीज़ समझाई कि आपकी वजह से एक तो दूसरे को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये एक फार्मूला है जो कि आपके माध्यम से भी कहना चाहूँगा, ये मूल मंत्र है जो सफ़ेद बाल का निचोड़ है।
हाँ, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। यही एक्सपीरियंस होता है, यही यही मार्गदर्शन भी होता है जी।
<laughs> जिंदगी में कभी भी किसी भी फील्ड में कैसे भी आप वो कोई काम ना करें जिससे आपकी वजह से दूसरे को दिक्कत हो रही हो।
हुँ, बिल्कुल ठीक बात है।
मतलब एक बेसिक छोटा सा फार्मूला है कि आप कोई भी काम कर रहे हैं तो आपने बीच सड़क में थूका तो आपको लगा यार ये मैंने गलत करा, अपना आप सेल्फ एनालिसिस करिए, दूसरे को कहने का मौका ही मत दीजिए।
हुँ। हुँ। मौका ही मत दीजिए, बिल्कुल ठीक बात है।
आप तेज गाड़ी चला रहे हैं, मैं क्यों चला रहा हूँ यार, मतलब अपना ही एनालिसिस कर लें।
हुँ।
तो जिंदगी में ऐसा कोई काम ना करिए जो दूसरे को आपकी वजह से दिक्कत हो। तो ये उनको भी सिखाया गया, तो उनको ये लगता था, मैंने कहा देखो आप लोग यहाँ डेली आ रहे हैं और पड़ोस का कोई दुकानदार है वो अपनी गाड़ी खड़ी नहीं कर पा रहा तो वो आपको दिक्कत करेगा, तो आपका काम है उसको सहयोग करना।
दिक्कत हो, बिल्कुल। हुँ, हुँ।
तो ये ये फार्मूला उनको लगा कि यार हमें डेली आना है तो हमें थोड़ा सा यहाँ डिसिप्लिन मेंटेन करना है, शोर नहीं मचाना है।
हुँ।
तो आप देखिए बड़े अच्छा आराम से फ़ोन करने और आराम से जाके दूर जाके कर लीजिए, सब वहाँ बिल्कुल मंदिर वाला माहौल रहता है।
हुँ।
ये ये चीज़ें थोड़ा सा टाइम लगता है, सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन लोग समझदार हैं, बहुत अच्छी तरह से फॉलो करते हैं। सफाई का वे अभी जैसे आजकल छबील वगैरह सब जगह लग रही है, आपने देखा तो वहाँ वो जो प्लास्टिक के ग्लासेस वगैरह सब जगह पड़े रहते हैं, भीड़ लग जाती है। हमारे यहाँ आप आएंगे तो कहीं आपको कुछ मिलेगा ही नहीं, मतलब इस तरह का गंदगी का।
हुँ।
लोग अपने डस्टबिन दो दो तीन तीन डस्टबिन रखे हुए हैं, सब यूज़ करते हैं। बच्चों को मान लीजिए हमने चॉकलेट दी, रैपर फाड़ के उसमें डालना है, कैसे करना, और ये वो कर रहे हैं जो हरिजन बस्ती वगैरह के बच्चे आते हैं, मतलब मतलब छोटी छोटी सी चीज़ें उनको सिखाने का प्रयास करा गया।
हुँ।
तो ये ये जो मैंने बताया कि वो चीज़ें जो बंदे ने कहा था कि आप कहीं के दरोगा लग रहे हैं, तो यहाँ मैं इसलिए कर पा रहा हूँ क्योंकि मैं पाँच रुपये में खाना दे रहा हूँ, दस रुपये में कपड़े दे रहा हूँ, सस्ती दवाई दे रहा हूँ।
हुँ। हुँ।
इसके बदले में मैं आपसे क्या मांग रहा हूँ, एक सिविक सेंस जो हमें फॉलो करना चाहिए, हर जगह करना चाहिए।
लेकिन जो लोग आपकी तरह समाज सेवा कर रहे हैं, जैसे अभी आपने छबील का उदाहरण दिया कि इन दिनों में क्योंकि गर्मी ज़्यादा पड़ रही है, लोग छबील तो ज़रूर लगा रहे हैं, एक सेवा ज़रूर कर रहे हैं, जल की सेवा दे रहे हैं, लेकिन वो इस चीज़ का ध्यान नहीं रख रहे कि वो जो सड़क के ऊपर पे गंदगी फैल रही है, जो गिलासेस फेंक रहे हैं, वो उसको मेंटेन नहीं कर रहे। तो इसको क्या माने कि जो मतलब जो प्रारब्ध उनका बनना चाहिए वो प्रारब्ध बनेगा?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, ये तो बहुत अच्छा काम करते हैं सब लोग। एक्चुअली मेरा डेली का काम है, तो मैं तो इसलिए इतना मैन फोर्स वगैरह या मैं इतनी आगे तक की सोच लेता हूँ।
हुँ। हुँ।
आप एक ही दिन कर रहे हैं तो आपको तो जब तक समस्या समझ में आएगी तब तक समस्या खत्म हो चुकी होगी।
खत्म हो चुकी होगी।
मतलब आपने एक दिन लगाया, दो घंटे के लिए लगाया, आपको ये बात जैसी ही आप, हर इंसान जो छबील का होता है वो जब देखता है गंदगी है तो उसे भी अंदर से लगता है यार, लेकिन वो कर नहीं सकता कुछ।
हुँ।
मतलब उसका मेन इंटेंशन थी कि मुझे शरबत बांटना है, तो ये भी अच्छी चीज़ है, लेकिन अगली बार जब वो करें तो इस चीज़ का ध्यान रखें।
ठीक बात है। हुँ।
वो रखते होंगे, ऐसा नहीं है जो पहली बार लगाएगा उसको ऐसा लगेगा। तो ये धीरे धीरे, मैंने एक दिन में तो मैं भी नहीं सीखा, मैं भी शुरू शुरू में यही सब गलतियां करी हैं जो धीरे धीरे सीखी हैं, और अब मुझे लगता है कि हर आदमी को एक दूसरे से कुछ ना कुछ सीखना चाहिए।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। क्या कभी आपका वास्ता ऐसे लोगों से पड़ा है कि जिन्हों जिनको इरिटेशन हुई हो आपके काम से, हैं कि जी ये क्या कर रहे हैं जी, हैं और क्यों कर रहे हैं जी, फालतू का यहाँ पे रोज़-रोज़ भीड़ लगा देते हैं, लोग आते हैं खाना खाने के लिए, इनको कोई और जगह नहीं मिली, तो क्या ऐसा भी कोई वाक़या हुआ?
<laughs> क्यों कर रहे हैं? बचपन में मैंने पिक्चर देखी थी मुगल आज़म, आपने भी देखी थी।
हुँ। जी।
उसमें महाराज अकबर कहते हैं सलीम, अनारकली से कहते हैं, अनारकली सलीम तुम्हें मरने नहीं देगा और हम तुम्हें जीने नहीं देंगे।
हुँ। हुँ, हुँ, जीने नहीं देंगे। हुँ।
तो उस समय भी डायलॉग का मतलब समझ में नहीं आया था।
हुँ।
धीरे धीरे उम्र बीतती चली गई, बहुत मतलब ये ऐसा डायलॉग था कि जिसका मतलब अब जाके समझ में आया कि कुछ लोग होते हैं हम कुछ तो करेंगे नहीं और तुम्हें भी नहीं करने देंगे।
<laughs> ठीक बात है।
<laughs> तो अनारकली सलीम तुम्हें मरने नहीं देगा और हम तुम्हें जीने नहीं देंगे।
हाँ। हाँ, जीने नहीं देंगे।
तो ये होता है, इसमें कोई दो राय नहीं, बहुत होता है और इसमें कोई दो राय नहीं।
हुँ।
अब, अब मैं छोटी सी आपको उन सिचुएशन को हैंडल कैसे करना है, इरिटेशन होती है, बहुत ज़्यादा होती है, और ख़ासतौर से जब आप जब इतनी मेहनत कर रहे हैं, सब कुछ हो रहा है।
हुँ।
एक बार शाम को फ़ोन आता है, कहने लगे आपके यहाँ फ्री होम डिलीवरी है।
अच्छा।
अब इरिटेशन हो सकती है, लेकिन मैंने कहा बिल्कुल है।
हुँ।
तो बोले कल हमारे पास भिजवा सकते हैं? मैंने कहा हाँ जी। बोले तीन प्लेट भिजवा दीजिएगा।
हुँ।
मैंने कहा बिल्कुल। पाँच सौ रुपये प्लेट के हिसाब से है। बोले हमने सुना है पाँच रुपये। मैंने कहा four ninety five rupees delivery charges है।
delivery charges हैं। <laughs> हाँ, हाँ।
<laughs> बोले आप मजाक कर रहे हैं। मैंने कहा शुरुआत आपने करी थी।
हाँ, <laughs> ठीक है।
<laughs> अब इसका क्या इलाज करा जाए?
हाँ।
तो इस तरह की छोटी छोटी सी चीज़ें जब आदमी करता है तो इस तरह के जवाब दे दिए जाते हैं।
हुँ।
तो लोग, कुछ लोग जैसे मैंने बताया शुरू में ही कहा था कि साहब ये नौटंकी है, कब तक करेगा, क्यों करेगा, कैसे करेगा।
हुँ।
एक साहब आए मेरे पास,
तो अभी अभी कैसे मैनेज कैसे होता है? अभी म अ, कितना आपका डेली का एक्सपेंडिचर हो जाता है और उसको कैसे मैनेज करते हैं आप?
यस, आ, वो जो हमारा पाँच रुपये जिसमें डालते हैं वो एक डब्बा है, ओपन है, उसका मुंह ऊपर रखा हुआ है। गीता में भी लिखा है अपने कर्म पे ध्यान दो, इन चीज़ों पर ध्यान मत दो।
इन चीज़ों पर ध्यान मत दो।
वो डब्बा कैसे भरता है ना, अब कभी भी कोई भी इस तरह का काम करके देख लिया, वो कैसे भरेगा आपको पता ही नहीं लगेगा।
हुँ। हुँ।
सच्चे मन से बिल्कुल ईमानदारी से किसी काम को करिए, इन चीज़ों की तो आपके सोचने की ज़रूरत ही नहीं है, कहाँ से हो रहा है कैसे हो रहा है पता ही नहीं।
हुँ।
मेरी दवाई की दुकान में मुझे अभी लिमिट बनवानी पड़ी है अपनी दवाई की दुकान की, इसमें कहाँ से हो रहा है कैसे हो रहा है पता ही नहीं लगता।
अच्छा। हुँ।
क्यों? क्योंकि ये ये एक अलग ही चीज़ है।
हम्म।
आप सच्चे मन से काम करना शुरू कर दीजिए। और मैंने कभी हिसाब भी नहीं रखा ईमानदारी से। आज मनचंदा साहब को बताऊं कि मैं दाल चावल अचार या दाल और चावल, ये मैं आज भी अपनी तरफ से ही देना पसंद करता हूँ। आज भी जितनी और आइटम जुड़ रही हैं, अब आप आए एक दिन आए, कल को शायद दोबारा से डोनेशन ना आए, तो मैं तो बैक टू पवेलियन, मतलब मैं तो जो दे सकता हूँ वही देना चाहिए ना।
हम्म, अच्छा, ठीक है। हम्म। हम्म, हम्म।
अब रोटी, अब मैं जब शुरुआत करी थी तो मैंने बताया उस टाइम महीना पंद्रह दिन बीस दिन, अच्छा उस समय छत्तीस रुपये किलो दाल होती थी, उसके बाद में एक सौ अस्सी रुपये किलो पहुंच गई थी।
हम्म। बिल्कुल।
तब तो डोनेशन वगैरह भी नहीं था। आप उस टाइम दो हज़ार पंद्रह के आसपास का वो जब देखेंगे तो बड़ा अजीब सा होता था। मैंने कहा यार ये कैसे चलेगा, तो हमारा सब्जी वाला बोला, बोला भाई साहब एक किलो दाल कम कर लो अपनी, उसके बदले आलू बैंगन गोभी फोभी ये सारी चीज़ें मिला के एक तो गाड़ी हो जाएगी, एक पौष्टिक हो जाएगी और एक उनको
हम्म। टेस्ट भी आएगा उसमें।
टेस्ट भी आ जाएगा।
हम्म, वैरायटी बन जाएगी साथ में।
तो साहब हमने पैसे बचाने के लिए करा, वो साहब क्या रेसिपी निकल के आई, लोग तो मतलब उसके बाद एकदम से सेल बढ़ गई हमारी।
हम्म। अच्छा।
अरे गजब, आज भी बहुत मतलब वो आज ऊपर वाले की कृपा है, लेकिन वो रेसिपी हमारी आज भी चल रही है सारी। उसके पास जाते हैं तो उसकी जितनी वैरायटी होती है, दो लौकी ले ली, दो ये ले लिया, वो एक तरह से सारा लेके उसके अंदर काट के और उसके अंदर
आपके मेन्यू में कितनी एक ये स- रह जाता है?
आ, हम पंद्रह बीस तरह की चीज़ें बनाते हैं। तो जैसे राशन आता है ना, अब उसमें कह दिया कि एक दिन राजमा बना देना, एक दिन ये कर देना, तो हमारे यहाँ पाँच छः किलो जैसे राजमा मंगाते हैं, तो इसी रेशो में तो हर चीज़ मंगा लेते हैं।
अच्छा।
लोबिया ये हो गया, काला चना, सफ़ेद चना, ये, और कुक से कह दिया एक एक दिन करके बनाता रहे, जब ये ख़त्म हो जाए, दो दिन रह जाए फिर बता दे, फिर होलसेलर उतना ही दे देता है।
ठीक है। हम्म, हम्म, हम्म।
तो इस तरह से डेली कोई ना कोई नई वैरायटी बनती है। तो जब हमने शुरुआत करी तो लोग जब जुड़ना शुरू हुए, कहने लगे कि साहब हम रोटी देना चाहते हैं, रोटी दे दो भाई।
हम्म।
अब आप आए, मैंने कहा भाई रोटी तो आ चुकी है, अब रसगुल्ला आप दे दो।
हम्म।
फिर एक साहब और आए कि मेरे बच्चे के जन्म में मैं कुछ और, पेड़ा आप दे दो।
हम्म।
फिर फ्रूट्स का हुआ कि यार किसी दिन ये मिठाई नहीं आ रही है, तो कुछ तो लोगों को आदत पड़ जाती है ना, आज भाई साहब कुछ नहीं दिया, अब यार थोड़ा सा दिल दुखता था कि अब खरीद सकते नहीं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और तो फिर ये हुआ कि इसके बढ़िया है, फिर लोगों से कहा कि फल देना शुरू कर दें। अब फल काट देते थे उनको, कुछ ना कुछ पाँच रुपए में साथ में फल भी जा रहा है धीरे धीरे।
हम्म। अच्छा।
अच्छा, अब उसके बाद में किसी का जन्मदिन हुआ, उसने कहा मैं गर्मियाँ होती थी तो आइसक्रीम भी बांटी गई बहुत, ठीक है जी, बहुत लाइन लगती थी।
अच्छा।
उसके बाद में ये हुआ धीरे धीरे लोगों ने कहा कि हम चॉकलेट्स वगैरह सर्दियों के अंदर ये चॉकलेट टॉफ़ीज़ वगैरह पैकेट्स दे आते थे, तो जितने बच्चे आते थे तो वो इस लालच में आते थे कि पाँच रुपए में खाना भी मिल रहा है, सब्जी मिले और चॉकलेट भी मिले, जैसे हम चूरन चटनी नहीं खाते, बिल्कुल वो वाला वहाँ।
और चॉकलेट भी मिल रहे हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
अब चॉकलेट्स भी शुरू हो गई, बिस्किट शुरू हो गए।
हम्म।
अब देखा लोगों ने, मैंने कहा चॉकलेट तो आ चुकी है, अब आप आए अपने मेरे बच्चे का जन्मदिन है, मैं आप बिस्कुट दे जाओ।
हम्म। हम्म।
अब जितने लोग बढ़ते गए हर एक से एक एक नई नई वैरायटी करते रहे। जैसे आजकल जो है रूह अफ़ज़ा भी चल रहा है। अब हमने गर्मी देखते हुए अभी नींबू की शिकंजवी शुरू करी।
हम्म।
मैंने कहा यार एक ओ आर एस टाइप का बनाते हैं कुछ, तो लड़के हैं ही, स्टाफ है, अब मैंने बताया आपको, तो नींबू निचोड़ टाइप का वो लिया है, उसमें नींबू निकाला, उसमें काला नमक डाला उन्होंने, और एक्सपेरिमेंट करते हैं क्योंकि खुद को भी मज़ा आता है पीने में, तो काला नमक मीट और चीनी वीनी डाल के इतना टेस्टी बना है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
अब लोग कहते हैं आपकी शिकंजवी बहुत बढ़िया है साहब, हम तो यही पीने आ रहे हैं। आई I mean mean, जब आप एक स्टेज पे आ जाते हैं ना, तो फिर आपको ये अच्छा, जो आपके साथ स्टाफ काम कर रहा है, मैं हमेशा इस बात को कहता हूँ, गंगा हमेशा ऊपर से नीचे बहती है, ऊपर अगर स्वच्छ है तो नीचे भी आपको स्वच्छ मिलेगा।
स्वच्छ मिलेगा, ठीक है।
तो हमारा स्टाफ भी इस बात का ध्यान रखता है कि जब ये बुढ़ा <laughs> इतनी मेहनत कर रहा है तो यार हमें तो कुछ ना कुछ करनी चाहिए, और वो ईमानदारी वाला चैप्टर तो रहना ही चाहिए।
हाँ। हम्म।
और ऊपर वाले की कृपा है, मेरा बेटा सिंगापुर में पोस्टेड है, बेटी हैदराबाद है, दोनों की शादी कर दी है, दोनों के बच्चे हैं।
अच्छा। हाँ हाँ। बहुत बढ़िया।
ऊपर वाले की कृपा है, दो दुकानें अपनी, तो उसमें
हाँ। तो आप मेडिकल एसोसिएशन के भी प्रेसिडेंट हैं, प्रधान।
हाँ जी, मैं पिछले तीस साल से यहाँ का गौतम बुद्ध नगर ज़िले का अध्यक्ष हूँ।
हाँ, तो वहाँ पे किस तरीके के चैलेंजेस आप फेस करते हो, क्या फेस करते हो, क्या उनका भी कंट्रीब्यूशन इधर रहता है आप dadikirasoi में, या जो सोशल एक्टिविटीज़ अभी आप और कर रहे हो उनमें?
<laughs> तीस साल पहले जब मैं यहाँ जिलाध्यक्ष बना था, तो मैं ये मानता हूँ कि इस लाइन में आने के लिए उसका बहुत बड़ा रोल था जिलाध्यक्ष होने का।
हम्म।
ढाई हज़ार मेडिकल स्टोर है और हमने आज तक किसी से उसका जो मंथली सब्सक्रिप्शन होता है कुछ नहीं लिया, सौ रुपये महीना है।
हम्म। अच्छा, अच्छा।
तो देखा जाए तो दो ढाई लाख रुपए आ सकता है। जो लोग कहते हैं ना कि कमा रहे होंगे, ये कर रहे होंगे, तो उन्होंने पास नहीं पता मेरा।
हाँ। हाँ।
जब मैं तीस साल में वहाँ से कुछ नहीं लिया तो यहाँ क्या लूँगा मैं और क्यों लूँगा मैं।
हाँ, ठीक है। हाँ, हाँ, ठीक है।
तो वो एक रेपुटेशन रही कि हमने किसी से आज तक वो नहीं लिया। और उसके बाद में क्या करते थे कि हम आ, मेरा हमेशा मेरी वेबसाइट पे भी लिखा हुआ है, दान हमेशा चल के देना चाहिए, मांगी भीग जाती है, हम किसी से कुछ नहीं मांगते।
हम्म। हम्म।
और मेरा अपना कंसेप्ट भी है कि लोग कहते हैं एन जी ओज तो मांगते हैं, मैंने कहा देखो यार मेरा अपना मानना है कि मैं आपके आगे हाथ जोड़ रहा हूँ कि मुझे पैसे दीजिए फिर मैं आगे बांटने जा रहा हूँ। भाई मेरे पास है जितना है, अगर मैं करना चाहूँ।
हम्म।
और आपको फिर बताऊं, आपके माध्यम से एक और रिक्वेस्ट करूंगा, निवेदन करूंगा, जितनी यंग जनरेशन मेरे पास आती है, कहते हैं अंकल हम भी करना चाहते हैं, मैं उन्हें बिल्कुल मना करता हूँ।
हम्म।
क्यों, किस लिए?
हम्म। हम्म।
ये समाज सेवा हमारे जैसे लोगों के लिए ठीक है, जिसमें अपनी सेकंड इनिंग वाले लोगों के लिए, जिनका अपना बच्चे सेटल हो चुके हों, मकान बन चुका हो, दुकान बन चुकी हो, रेगुलर इनकम का साधन हो, करो यार।
हम्म। हम्म।
अब तुम्हारा अभी भविष्य बना नहीं है, इतना कंपटीशन है, आपने भी देखा हमने भी देखा कि अपनी जवानी से लेके कि आजकल तो करियर का कितना स्ट्रगल है, और तुम समाज सेवा, क्योंकि तुम्हें लगता है कि यहाँ से इसके माध्यम से हम पैसे ले लेंगे या फेम मिल जाएगी।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
आज आपको लग रहा है खन्ना साहब को पास फेम है, फेम हो रही, अरे फेम वेम कुछ नहीं भाई, इन चीज़ों को छोड़ दो तुम, हमें वो काम करने पड़ते हैं।
हम्म।
आप कभी भी आएंगे मुझे वही हमेशा बारह से दो, आपने यहाँ इंटरव्यू के लिए कहा था तो मैंने मना कर दिया था बारह से दो मैं नहीं आ पाऊंगा।
हम्म। हाँ, बिल्कुल, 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 हाँ।
तो बेसिक चीज़ क्या होती है, आप जो काम कर रहे हैं उसे दिल से करना चाहिए, हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन के साथ में करना पड़ चाहिए।
हुँ। हुँ।
तो वो चीज़ें सिखाई जाती हैं। और यंग जनरेशन को तो बिल्कुल समाज सेवा से कोई मतलब ही नहीं होना चाहिए, मेरा अपना मानना है। पहले कैरियर बनाओ, कैरियर में इतना पैसा, वो कहना बिल गेट्स का कि money is not everything, ये डायलॉग देने से पहले इतना पैसा जरूर कमा लो, <laughs> because money is everything in your life.
right. हुँ। ज़रूर कमा Right, उसी उसी के बाद ही समझ में आता है।
ये डायलॉग देने के लिए तो बहुत अच्छा है, लेकिन बगैर पैसे के कुछ नहीं है ज़िंदगी आपकी।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो आप पहले अपने बुढ़ापे को देखें, अपने माँ बाप का सेवा करें, उनके लिए अगर सारी चीज़ें साधन है तो ये काम जरूर करिए आप।
हुँ।
तो ये छोटी छोटी सी बातें सिखानी।
भई ज वो अ, प्लेन में जब जाते हैं, तो उस समय पर ये स्पष्ट शब्दों के अंदर लिखा होता है कि मान लीजिए कि ऑक्सीजन की कमी हो जाए या कोई चीज़ आ जाए, तो उससे पहले आप अपना मास्क लगाइए, तब आप दूसरे की सहायता कीजिए।
<laughs> तब दूसरे की सहायता, बहुत बढ़िया,
तो वो वो चीज़ पहले आपके पास में रहनी चाहिए अगर आप सक्षम हो। और हाँ, आपने अचीवमेंट्स ले लिए हैं, आपने अपने गोल हालाँकि बहुत सारे ऐसे औ और भी बहुत सारे लोग हैं, जो अपने करियर के साथ-साथ में ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, उसके लिए थोड़ा बहुत समय निकालते हैं, ताकि ये साथ के साथ हाथ से किया हुआ दान, हाथ से किया हुआ जो समाज की सेवा है, वो ज़रूर होती चली जाए।
तब करिए आप। I agree. हाँ, जिम्मेदारी मत लीजिए, मेरा दोनों में मानना है, आप करिए, आपको करने को मना ही नहीं है।
हाँ, ज़िम्मेदारी।
आप जिम्मेदारी सोचते हैं कि मैं करियर बनाऊंगा, इसमें वो वो गलत है पूरा।
हुँ, हुँ।
देखिए मैंने अब पूरा सुबह से लेकर शाम तक इसी में लगना पड़ता है।
बिल्कुल।
तो जो केमिस्ट एसोसिएशन के लोग थे, तो वहाँ मेरे को जो शुरुआत हुई, तो अब जैसे यहाँ पर पोस्टमार्टम हाउस था, मैं एग्जांपल बता रहा हूँ, दो हज़ार तीन चार के आसपास की बात ही है।
हुँ।
तो वहाँ डेड बॉडी सड़ी गली पड़ी रहती थी गर्मियों में। एक्चुअली उन्हें पुलिस को 72 आवर्स लवारिस डेड बॉडीज प्रिजर्व करके रखनी पड़ती है अपने पास में, तो उसके लिए कोई साधन नहीं था, तो बोरों में रख देते थे।
अच्छा। हुँ।
सफ़ेद कीड़े चल रहे थे। एक बार जब मैं गया तो देख के बड़ा अजीब सा लगा मुझे, तो मैंने अथॉरिटीज़ वगैरह में बात करी, बोले हमारे पास फंड वगैरह की दिक्कत। तो मैंने उस टाइम जो मैंने कहा कि अपनी तरफ से हम ये घोषणा कर देते थे कि हम कर रहे हैं, हमें किसी की ज़रूरत नहीं है। तो एक दो डेड बॉडी वाला डीप फ्रीजर मैंने कहा मैं डोनेट करने जा रहा हूँ।
अच्छा।
अब जैसे ही मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके घोषणा करी तो केमिस्ट एसोसिएशन के लोग बैठे, सारे लोग कहने लगे कि साहब अगर लाइट चली गई फिर, तो मैंने कहा यार जो मैं दे सकता था, तो कहने लगे हम लोग सब जने मिलके एक जनरेटर लगवाते हैं।
हुँ।
एक मेडिकल स्टोर वाले हैं हमारे, अजय मेडिकल स्टोर थे, तो उन्होंने कहा कि जो मोहम्मडन्स एंड क्रिश्चियंस की डेड बॉडीज़ हैं वो थोड़ी सी दूर थी वहाँ से, करबला उनका पोस्टमार्टम हाउस से, तो बोले उसके लिए अलग से रिक्शा बनती है, तो एक रिक्शा मेरी तरफ से बनवा दीजिए।
हुँ।
तो एक अनुराग साइकिल वाले होते थे सेक्टर में, नौ में या दस में होते थे, तो उनको ऑर्डर दिया चौदह हज़ार की उस टाइम।
हुँ।
उन्होंने कहा, जब उन्हें पता लगा हम इस काम के लिए दे रहे हैं, तो बोले मैं अब सात हज़ार लूँगा, सात हज़ार मेरी तरफ से।
अच्छा।
तो सात अजय गुप्ता जी ने दिए और एक उन्होंने दिए। फिर एक हमारे मोती कंसल साहब हैं, दोस्त हैं, उनके पास एक ब्रांड न्यू एसी पड़ा हुआ था।
हुँ।
बोले खन्ना साहब वो सब तो ठीक है, जहाँ पे ये पोस्टमार्टम होता है वहाँ के लिए मेरे पास एक एसी है, मैं सोच रहा हूँ इसे वहाँ लगवा दिया जाए।
हुँ।
अब आप देखिए छोटी सी चीज़, मैंने एक जरा सा प्रयास करा, लोगों को ये पता लगे कि ये चीज़ें जो कर रहा है बंदा, तो ऑटोमेटिकली आपके पास जुड़ जाएंगे।
हुँ। हुँ। इसमें कंट्रीब्यूशन हमारा भी होना चाहिए। बिल्कुल।
आपका जो सवाल था ना, ये कहाँ से हो रहा है, ये कैसे हुआ, तो मैंने नहीं करा, ये सब ऊपर वाले ने करा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
आपको बस छोटी सी चीज़ है, अपना काम ईमानदारी से दिल से करें। और आप अपनी, जो मुझे लोग जानते हैं, जैसे मैंने बताया, अ, मैं डिस्ट्रिक्ट स्टूडेंट गार्जियन एसोसिएशन का भी जनरल सेक्रेटरी, और यहाँ पे इतना स्कूल स्कूल का और ये आपका ट्रैफिक वगैरह सब करते थे। तो जब बिहार में बाढ़ आई तो वो भी एक टर्निंग पॉइंट रहा है मेरे उसमें कि ट्रक लोड हम सामान भेज रहे थे यहाँ से। तो नेचुरल होता है, जब ट्रक जा रहा होता है तो मीडिया आता है, सब फोटो वोटो खींचती है सब। तो एक ने सवाल करा बड़ा इंटरेस्टिंग के लिए, खन्ना साहब ये ट्रक जाते भी हैं दिल्ली से वापस बुला लेते हो अगले दिन फिर फोटो खिंचवाने के लिए, दूसरा खिंचवा ले।
<laughs> आजकल सर दो दो केले दे करके वो लोग फोटो खिंचवाते हैं।
अरे बात तो बहुत कह देगी आपकी।
हम्म।
तो मैंने उसी टाइम ड्राइवर को बुलाया, मैंने कहा ड्राइवर साहब पूर्णिया पहुंचने में कितना टाइम लगेगा?
हम्म।
बोले बारह चौदह दिन लगेंगे। मैंने कहा जब एक दिन रह जाए तो हम फ़ोन कर देना। तो एक दिन पहले उनका फ़ोन आया, तो मैं यहाँ से बागडोगरा बाई एयर गया, वहाँ से टैक्सी ली, एक दिन पहले पहुँच गए। और वहाँ डीएम ऑफिस से पता लगा बनबन की एक जगह है तीस पैंतीस किलोमीटर दूर, वहाँ पर बाढ़ आई है। तो उन्होंने कहा जब आप आ ही गए हैं तो अपने हाथ से वहीं बंटवा दिए। तो मैं बनबनकी में जो हमारे केमिस्ट एसोसिएशन के अध्यक्ष थे उनके माध्यम से एक दिन पहले मिला, तो उन्हें भी अच्छा लगा कि वहाँ से हमारे केमिस्ट भाई आए, तो उन्होंने वहाँ के मेडिकल स्टोर्स की एसोसिएशन बुलाई। अगले दिन बाकायदा बाज़ार बंद रहा, बहुत अच्छी चीज़ थी वहाँ के लिए सब लोगों ने।
अच्छा। हम्म।
अच्छा देखिए किस्मत की बात है कि अगर आप ट्रक लेके जा रहे हैं, जाएंगे कहाँ, बांटेंगे कैसे, सोचना आसान था।
हम्म।
लेकिन हमारे केमिस्ट भाइयों ने वहाँ पर बनबन की जगह पे, तो उन्होंने एक ने मकान खाली करना, गोडाउन वगैरह बनाया, ट्रक आया तो हमने उसकी वीडियोग्राफी कराई प्रोफेशनल फोटोग्राफर से।
हम्म।
उस टाइम ये मोबाइल का ज़माना नहीं था जिसमें हम वीडियो शीडियो बना लेते थे।
हम्म, हम्म।
उसकी सीडी बनवाई गई, कैसे ट्रक आया, कहाँ बटा, उनके माध्यम से माइक्रो इंटीरियर जो जगह होती है उनको तो सब पता था कहाँ किसको ज़रूरत है।
बिल्कुल।
बीस पच्चीस लाख रुपए का सामान उस ज़माने में था, जितना क्या क्या सामान नहीं था उसके अंदर, ट्रक के अंदर, वो सारा उनके माध्यम से सही जगह पहुंचा।
हम्म।
फिर वहाँ के लोकल लोगों के नंबर्स मैंने दिए, वहाँ की लोकल ट्रांसपोर्ट के, उस सीडी के अंदर सब।
हम्म।
मान लीजिए आपने कोई सामान दिया था तो आपको सीडी पहुंचाई गई।
हम्म।
तो वो लोगों ने कहा यार ये तो पहली बार देख रहे हैं, हमने सामान दिया, हमारा सामान कहाँ गया, कैसे बटा, सब चीज क्रिस्टल क्लियर है ये तो।
हम्म। हम्म।
तो वहां से वो टर्निंग पॉइंट हुआ वो।
एक विश्वास भी पैदा हुआ। हम्म।
उसके बाद जब भी कुछ घटना होती थी, अंबाला में बाढ़, कब जा रहा हो साहब, <laughs> लोगों ने कहा, किसी ने आलू पूरी करा, किसी ने, अब जाना पड़ता ना भाई, लोगों का विश्वास हो गया है।
हम्म, अच्छा। हम्म। विश्वास हो गया, हाँ।
उत्तराखंड सबसे बड़ा एग्जाम्पल था, सोलह तारीख की रात में हुआ था, तो वो ऋषिकेश के ऊपर ट्रक नहीं जा पा रहे थे।
मेरे पास सत्रह अठारह तारीख से फ़ोन आने हुए कि वहाँ ट्रक नहीं जा पाना है, खन्ना साहब कुछ कर रहे हो आप?
हम्म।
तो उन्नीस तारीख को मजबूरी में मुझे जाना पड़ने की, मेरे घर पे भी और सबने कहा कि जब वहाँ से लोग निकल नहीं पा रहे हैं, केदारनाथ वाली घटना हुई थी, श्रीनगर से लोग निकल नहीं पा रहे थे, आप जाओगे कैसे?
जब केदारनाथ वाली घटना हुई थी? हम्म। हम्म।
मैंने कहा यार सब लोगों की उम्मीदें हैं तो जाना है तो जाना है।
हम्म।
तो साहब उसके बाद में उन्नीस तारीख को मैंने अपने फेसबुक वगैरह अपने ग्रुप्स वगैरह में डाला कि मैं बीस की मॉर्निंग में जा रहा हूँ। हम पे दो ढाई लाख रुपए कैश था, हम तीन लोग गए थे और रास्ते भर मेरे पास फ़ोन आते रहे कि हम आपको देना चाहते हैं वहाँ के लिए, वहाँ के लिए।
अच्छा। हम्म।
और अच्छा हुआ कि हम कैश लेके गए थे वहाँ, कैसे पहुँचे वो एक अलग कहानी है।
हम्म।
फिर कभी श्रीनगर जब हम पहुँचे तो वहाँ पर जो लोग थे, मतलब उनकी बहुत ही, भाई समझ ही सकते हैं कि जो उसके बाद में हालत होती है।
हम्म। हम्म।
एक स्कूल के अंदर उनको रखा गया था, तो वहाँ पे हमने उनसे डीएम साहब थे और फूड इंस्पेक्टर साहब वगैरह थे, बहुत अच्छे उन लोगों का प्रशासन का सहयोग बहुत अच्छा था।
हम्म।
तो उनकी लिस्ट बनवाई गई कि इनको, हमें तो कैश था, हमने सारा सामान उनकी मर्जी का, जैसे ब्रश वगैरह थे, पेस्ट थे, अचार थे बच्चों के लिए कुछ था, डायपर्स थे बच्चों के, छोटे बच्चे, जो कहोगे, क्योंकि हम तो कैश लेके गए भाई आपकी ज़रूरत का।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अगर हम यहाँ से भेजते हैं हमें पता ही नहीं क्या ज़रूरत है।
क्या ज़रूरत है वहाँ बिल्कुल।
तो ये मुझे वहाँ जाके पता लगा कि हमारे पास चीज़ थी, प्रशासन था, लोग थे, उनकी लिस्ट बनवाई गई और उस हिसाब से उनको सामान दिया गया। और एक जो
तो क्या उस समय पर वो सामान वहाँ पे अवेलेबल हो गया था?
नहीं, वहाँ तो दुकानें तो थी ना श्रीनगर में, वो तो अब बाहर का आदमी आ ही नहीं पा रहा।
अच्छा, अच्छा, ठीक है। हम्म, ठीक है।
तो उन लोगों को जब पता लगा, अब मैं वही एग्जांपल बताऊं, मैं हमने जब बिस्लरी की उनके लिए हमने कहा हम पेटी देना चाह रहे हैं, क्योंकि जो जो वो थे वो अच्छे खासे वहाँ एक एक करोड़ के मकान थे उनके उस जगह पे।
हम्म। हम्म।
तो सोचिए वो किस हालत में हो गए थे, तो मतलब वो आर ओ वाटर ही पीते होंगे अपने टाइम में।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो हमने 25 पेटी का उनको एक दुकान से जब दिया तो उसने 5 पेटी अपनी तरफ से निकाली। ये इंस्टेंस मुझे आज भी याद है।
हम्म, अच्छा।
बोला आप इतनी दूर से आगे 25 देना है, मेरा भी तो कुछ फर्ज बनता है।
हम्म।
तो उसने 5 पेटी अपनी तरफ से रखवाई थी। इसी तरह से वहाँ, और आप विश्वास नहीं करेंगे, जिस दुकान से हम लोगों ने वहाँ पे जो जो सामान लिया, ये पेस्ट वेस्ट ये पूरी लिस्ट बनवाई थी, दिल्ली से सस्ते रेट दिए थे उन्होंने।
अच्छा।
मतलब मैं अच्छा हुआ कि हम यहाँ से सामान लेके जो ढोके ले जाते थे, कार्टेज पड़ती, वो ट्रांसपोर्ट भी लगती, वो सब वहाँ के लोगों ने इतना कोऑपरेट करा।
हाँ, ट्रांसपोर्ट भी लगती है, सब लगता हाँ।
तो ये ये जब आप पर्सनली इन चीज़ों को करते हैं ना, तो वो एक अलग ही मज़ा होता है।
हम्म। हम्म।
अब जैसे कोरोना काल हुआ था, एक इक्कीस तारीख को शुरू हुआ और ये सारा, जैसे मैं केमिस्ट्री का अध्यक्ष था तो पूरे ज़िले के लोगों के पास बनवाने थे, तो डीएम साहब और सबके साथ मिलके तो उनके पासेस का हमने कहा जिसके पास ड्रग लाइसेंस है वो अपनी गाड़ी में लगा लेगा और बाकी केमिस्ट एसोसिएशन का एक स्टिकर दे देंगे हम अपने ऑनलाइन, वो लगा लेगा, सबके पास बन गए।
हम्म, ठीक है।
तो मतलब ढाई हज़ार आमदनी के पास बनवाना, दुकानें खोलनी अपने हम, लेकिन बहुत कैसे करा जाए, लेकिन हुआ तो ये काम करवाया।
वो अपने आप में एक हज़ार होता है जी।
उसके बाद में ये हुआ कि हमारा जो राशन पड़ा है उसका क्या होगा।
हम्म।
<clears throat> मैंने अपनी दुकान के लड़के बुलाए सारे, मैंने कहा भाई ऐसा करो, तीन साढ़े तीन किलो दाल, आधा किलो दा, आ, आ, तीन साढ़े तीन किलो आटा, आधा किलो दाल, आधा किलो चावल, इसके पैकेट्स बनाने शुरू करते हैं। ये जितना है वरना ये तो कीड़े खा जाएंगे।
बिल्कुल। हम्म।
तो सौ डेढ़ सौ पैकेट बने, बांटने निकल गए। फेसबुक वगैरह पे जो हमारे ग्रुप्स वगैरह में जाता है, लोगों ने कहा फिर भेजना शुरू कर, किसी ने पाँच बोरी आटा, किसी, आप विश्वास नहीं करेंगे पूरा कोरोना काल हमें ये बांटते रहे।
अरे बहुत बढ़िया। हम्म।
अब लोगों ने मेरे को ग्रुप्स में और उसमें मेरा फेसबुक पेज है dadikirasoi बाय अनूप खन्ना, आप उसमें देखेंगे तो उसमें सारी चीज़ें मिलेंगी आपको।
हम्म।
अब लोगों ने शुरू करा कि मोदी जी ने कहा है भाई पैंसठ साल के ऊपर लोग नहीं निकलने चाहिए।
निकलने चाहिए, हाँ।
तब मैं पैंसठ का नहीं हुआ था।
अच्छा।
<laughs> मैंने कहा अभी मेरे दो साल बाकी है।
हाँ, अच्छा, मतलब आप पैंसठ के हो चुके हो अब।
<laughs> तो मजाक की बात थी।
हाँ। जी।
मैंने कहा कि जो होना है वो होना है। तो ये वो समय था जब लोग अपने घर से बाहर निकल नहीं पा रहे थे, लेकिन मेडिकल स्टोर का दवाइयाँ भी देनी है, प्रेसिडेंट भी हूँ और राजा ही अंदर छुप के बैठ जाएगा तो फिर कैसे चलेगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, कैसे चलेगी कहानी। हम्म।
तो भगवान भरोसे और ऊपर वाले ने साथ दिया। तो वही मैं हमेशा इस बात को मानता हूँ कि सच्चे मन से आप कुछ काम कर रहे हैं तो जो आपका सवाल था कि ये कैसे होता है, ये मैं कभी नहीं सोचता।
हम्म। हम्म।
कर्म करे जाओ, फल की चिंता बिल्कुल मत करो। सच्चे मन से अगर किसी काम को कर रहा हो तो अपने आप रास्ते मिलते हैं, अपने आप
अपने आप वो मैजिक होता चला जाता है।
सब कुछ। और हार से डरने की ज़रूरत ही नहीं है। जैसे मैंने बताया मैं स्पोर्ट्समैन था, तो मैं कभी हारने से किसी चीज़ से डरता ही नहीं।
हम्म।
किस लिए? एक अच्छा काम कर रहा हूँ, जो भी मैंने काम करे, मान लीजिए dadikirasoi शुरू करी थी, अब तो खैर पूरे भारतवर्ष में तीन चार सौ जगह इस तरह के लोगों ने प्रयास करें को हफ्ते में एक बार कर रहा है, दो बार कर रहा है।
हम्म।
मेरे पास फ़ोन आते हैं कि आपकी फ्रेंचाइजीज लेना चाह रहे हैं। मैंने कहा यार इसमें कुछ नहीं है, एक, एक कुक पकड़ो, रॉकेट साइंस तो है नहीं, एक कुक पकड़िए, खाना बनवाइए, बांट दीजिए।
अच्छा। हाँ। बांट दीजिए, बिल्कुल।
मैं आपके माध्यम से भी कह रहा हूँ, सबसे कहता हूँ, अब लेडीज़ हैं, किटी पार्टी में जानी है, बीस लेडीज़ हैं, अरे दो दो पाँच पाँच रो, रोटी बना के ले आइए, आपके पास सौ लोगों के हिसाब का खाना हो जाएगा वहाँ पर।
हम्म।
आप पहले किटी से पहले अपने नीचे आइए, पार्क जो आ, आपका इस वहाँ पे नीचे रहते हैं आपके, मैं चौकीदार हैं और जो गाड़ी लगवाने वाले हैं, कोई ना कोई मिलता ही है बाहर, उन सबको पहले अपने हाथ से सेवा करिए आप लोग,
चौकीदार हैं और हैं और भी बहुत सारे लोग हैं, हाँ। बिल्कुल। हम्म।
उसके बाद में अपनी हाउजी खेलिए, उसके बाद में अपना एंजॉय करें।
हम्म।
या आप अपने घर में चार आदमी पांच आदमी का, आपके पास वेंडर्स बहुत आते हैं, आपके पास अखबार वाला आता है, दूध वाला आता है, चौकीदार आपके मोहल्ले के बहुत रहते हैं, उन सबको देना शुरू कर दीजिए रोज़ का पांच आदमी को खाना।
हम्म।
किसने कहा पाँच सौ आदमी को खाना?
हम्म।
आपके दिल के अंदर ये भावना होनी चाहिए मुझे कुछ करना है, ज़रूर करिए, छोटे स्केल पे करिए और अपने आप रास्ता बनता है।
हम्म। हम्म।
मतलब आप ये मत सोचिए कि मुझे बड़े स्केल पे ही करूँगा तभी ये काम होगा, कहीं से भी शुरू कर दिए। और देखिए साहब, बड़ी छोटी सी बात है, आप अपने घर के पांच घर इधर और पांच घर इधर सुधार लीजिए, पूरा देश सुधर जाएगा,
नहीं, वो तो मैंने आपको कहा जैसे कि भाई आ, आ, सोच बदलेंगे तो ज़माना बदलेगा और समाज बदलेगा।
जमाना बदलेगा।
देखिए, आज अगर युवा पीढ़ी को अगर हम देखते हैं, ठीक है, आपने एक उदाहरण दिया, भाई उसका मन किया कि भाई मुझे समाज सेवा करनी है, लेकिन युवा पीढ़ी का एक दूसरा एक और हम रूप देखते हैं, नशे की गर्त में भी जा रहा है, ठीक है जी, नशे के साथ साथ में हम उसको देख रहे हैं कि आ, गलत रास्ते पे तो वो है ही है, इसके साथ साथ डिप्रेशन में भी वो आ रहा है, ठीक है जी, और जो उसका टाइम मोबाइल के ऊपर जा रहा है, रील्स देखने में जा रहा है, उसको आप कैसे देखते हो?
हम्म हम्म। हाँ हाँ वो बहुत है। ये मैं हर एक से कहता हूँ और शायद जो मैं अपने करियर में भी देखता हूँ, जिस जगह भी हो, जैसे भी छोटी मोटी जगह, मैं अपने टाइम में जो स्पोर्ट्समैन रहा, ये मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ थी।
हम्म।
एक तो नेवर से डाई स्पिरिट आती है, कोई भी खेल देख लो आप, किसी भी खेल में आप किसी भी आ जाओ, कैरम भी खेल लो या लूडो भी खेल लो, तो आप आखिर तक लड़ने की हिम्मत रखते हो, और हारने के बाद फिर दोबारा दूसरा खेल हो जाता है, कौन सी ज़्यादा देर लुट गई, तो आपको हारने के बाद ये डर नहीं रहता कि यार अब मेरे ज़्यादा लुट गई।
हम्म। हम्म। हाँ ठीक बात है, हाँ ठीक है। हम्म।
जो स्पोर्ट्समैन नहीं होता या कोई नहीं होता वो डिप्रेशन में चला जाएगा।
हम्म।
स्पोर्ट्समैन को तो पता है अगला मैच फिर जीत जाऊंगा मैं, एक ही मैच हारा हूँ, कौन सी आफत आ गई।
हम्म।
तो ये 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 पॉजिटिव माइंडसेट वहां से आता है।
हाँ ठीक है।
फिर जो मैंने बताया किलर इंस्टिंक्ट, वो आती है। आप किसी भी स्पोर्ट्स को देखिए, अगर आपके 21 का गेम है, दूसरे के 20 और आपके 5 है पॉइंट्स, तब भी वो फाइट करता रहेगा, उसे पता है मैं हार रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
किसी भी वर्ल्ड लेवल का मैच देख लें, लोकल लेवल का देख लें, फाइटिंग स्पिरिट हमेशा रहती है उसके अंदर।
वो तो लास्ट तक जाएगा ही जाएगा, रूल है।
तो ये फाइटिंग स्पिरिट आती है स्पोर्ट्स से। तो दोनों चीज़ें आती हैं। अगर आपका बच्चा, हर एक पेरेंट्स से कहता हूँ, अपने बच्चे को स्पोर्ट्स में ज़रूर डालिए, उससे डिप्रेशन वगैरह ये सारी चीज़ें।
हम्म।
अच्छा, फिर तीसरी, अब जो आपने मोबाइल वाली बात कही वो अपने आप ही खत्म हो गई, टाइम ही नहीं है।
हम्म।
अगर जिसमें अगर उसका इंटरेस्ट है और थोड़ा सा भी आगे है, आई मीन वो पहले क्लास का चैंपियन बना, फिर स्कूल का चैंपियन बना, तो उसको इतना ही शौक लग जाता है कि मैं खेलना ही खेलना है। फिर तो आपको रोकना पड़ेगा, भाई पढ़ाई कब करेगा, तो खेलता ही रहेगा।
हम्म। हम्म।
<laughs> आई मीन ये ये बहुत ज़रूरी है स्पोर्ट्स हर एक के लिए।
हम्म। जीवन अनूप खन्ना की नज़र में क्या?
नहीं, मस्ती के साथ जियो। मैं तो हर एक को आज भी जो लोग कहते हैं अगर आपके पास मस्ती नहीं है और आप सूडो मत बनिए आप। मेरी मदर ने जो एक छोटी सी चीज़ मेरे को सिखाई आज तक, एक तो झूठ कभी मत बोलो आप, पिट जाओ सब कुछ हो जाओ, मतलब हम भी बहुत पिटे, आज भी मैं झूठ कभी नहीं बोलता, ना ही झूठ बर्दाश्त है।
हम्म। हम्म।
मेरा पूरा स्टाफ है जितना भी है, मैं कहता हूँ झूठ नहीं चाहिए भाई।
हम्म। बहुत बढ़िया, हाँ ठीक है।
आपको जो कहना हो साफ कह दो, सुखी कह दो और आपके मुंह पे कह दो, और फिर दिल में मत रखो आप, उसी टाइम नॉर्मल, और हमेशा मस्त रहो।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने देखा जब लोग आते हैं मेरे पास dadikirasoi में, वो कहते हैं कि यार हम तो सोच रहे थे बड़ा <laughs> यहाँ पे धार्मिक माहौल होगा, मैं कुछ नहीं है, हम मस्ती के लिए कर रहे हैं। अगर मैं ये सब करने लग जाऊँ तो मैं काम ही नहीं कर पाऊँगा।
हुँ।
हमारे यहाँ जितने लोग खाना खाने भी आते हैं सब बहुत मस्ती के साथ काम, जैसे मैं एग्जांपल बताता हूँ, हमारे यहाँ लाइन लगी होती है, एक बच्चा इधर से निकल के आ गया, मैं इधर आ भाई तू <laughs> तू अमिताभ बच्चन है क्या?
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
बोले नहीं साहब। मैं कहा वही इकलौते शख्स है जो जहाँ खड़े होते हैं लाइन उनके पीछे खड़े हुए <laughs> लाइन इधर है, तू यहाँ कैसे भाई?
<laughs> लाइन वहीं से। अ, हाँ, ठीक बात है।
<laughs> तो अब कोई भी आता है ना, बोले देखिए साहब ये अमिताभ बच्चन आ गया।
हाँ। हाँ।
I mean वहाँ माहौल आप खिला भी रहे हैं तो आपको थोड़ा सा, और दो ढाई घंटे आप क्या करेंगे, यही सब करते रहेंगे तो नहीं, मस्ती के साथ में रहो।
हुँ। ठीक बात है।
जो लोग आ रहे हैं वो परिवार हो चुका है।
हुँ।
अब जैसे बताया मेरा बेटा सिंगापुर वगैरह रहता है और बेटी हैदराबाद है, तो साल में दो तीन बार ही मिलने जाते हैं। बाकी तो यही परिवार है ना अपना, यही है, इन्हीं से मन लगता है, इन्हीं की दुख दर्द, इन्हीं का सुख।
हुँ। ये नहीं समझना। हुँ।
और जब वहाँ जाते हैं तो इनकी सबकी बहुत याद आती है। तो कई बार सिंगापुर में मैं बेटे से कहता हूँ, मैंने कहा मेरा मन नहीं लग रहा है यार, मेरी टिकट कटा दे।
हुँ। हाँ।
वो पापा, मैंने कहा यार फिर एक काम करो, एक भगोना खिचड़ी का बना दो, मैं नीचे बैठ के बांट दूँ।
<laughs> तो वहाँ भी जाकर के कभी किया है?
अरे नहीं सर, वो बच्चे कहते हैं पापा यहाँ बहुत स्ट्रिक्ट है और यहाँ लेगा कौन आपसे।
अ, हाँ, तो वहाँ बाँट भी नहीं सकते।
बांट भी नहीं सकते।
हुँ।
आ, लेकिन कभी सोचा भी नहीं, मजाक की घर की बात होती थी।
हाँ।
मैं कहा दे दो तो मेरा मन लगेगा, क्योंकि आपका रूटीन ऐसा बन जाता है।
हुँ।
तो बट ठीक है, मस्ती के साथ जो आपने बताया जीवन क्या है, जीवन में एक तो निराशा बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, मस्ती के साथ रहिए और कोई ना कोई स्पोर्ट्स जरूर रखें।
हुँ।
वो स्पोर्ट्स इसलिए कह रहा हूँ कि आपको फिजिकली फिट रहना है ज़िंदगी में, तो स्पोर्ट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आज के ज़माने में तो फिजिकली फिट रहना हर एक के लिए मजबूरी है, मजबूरी है।
बहुत, बहुत, बहुत ज़रूरी है। हालाँकि फ़िटनेस की तरफ दो आया है भारत और मतलब इसको इस लाइन से समझा जाया जा सकता है कि ज़िंदगी जीनी जीने के लिए नहीं उम, इस हाँ, समझने के लिए नहीं, जीने के लिए है और मस्ती के लिए है।
<laughs> मस्ती के लिए, मस्ती और खूब हंसी मजाक जो भी आपके हैं मस्ती के साथ रहिए।
हाँ।
हम सवेरे पार्क में जाते हैं, हमारा पूरा बहुत बड़ा सर्कल है, 47 का पार्क है, तो अब सब जने मस्ती के साथ में एक डेढ़ घंटा अपना।
अच्छा।
और मैं वो जो लाफ्टर होता है ना आर्टिफिशियल, उसको लाइक नहीं करता कभी।
हुँ।
मैं कहता नेचुरल लाइफ लाफ्टर करो ना। आपको इतने मोबाइल के अंदर जोक्स वोक्स आते हैं, एक एक जोक सब जने याद कर लो, सवेरे आके सुनाओ।
सवेरे आके सुना दो जी, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल। कोई शे शेरो-शायरी का भी शौक रखते हैं साथ में?
शेर नहीं नहीं नहीं, वो बड़ा मुश्किल काम लगता है।
अच्छा।
तो रोमांटिक होना चाहिए उसके लिए, मैं कभी नहीं रहा।
क्योंकि हाँ। तो आप बाय नेचर अ, मतलब क्योंकि पंजाबी ब्लड है, ठीक है जी, तो वो क्या ये माने कि भई वो ज़िद्दीपना उसी पंजाबी ब्लड की वजह से ज़्यादा आया है या हाँ।
हाँ, पंजाबी आदमी ये तो मानना पड़ेगा कि जो ठान लेता है उसे हमेशा करता है, इसमें तो कोई दो राय नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं।
हाँ। हाँ।
लेकिन मैं अपने केस में ये मानता हूँ कि मैं पूरे ख़ानदान में इकलौता लड़का था और ज़िद्दी बहुत था, और जो एक बार को सोच लिया, एक्चुअली मेरे चाचा जी के लड़का थोड़े दिनों बाद हुआ था, 10 साल 15 साल बाद हुआ था, तो 10-15 साल में पूरा ख़ानदान में राज कराया मैंने, जो मुंह से निकल गया वो होना है, और जिद बिल्कुल ऐसे, तो जिद भी दो तरह की होती है, पॉजिटिव या नेगेटिव।
हुँ। अच्छा। अच्छा। हम्म।
मेरे केस में थोड़ी सी पॉजिटिव चली गई कि जो चीज़ सोच ली है करना, तो उसके बाद कॉलेज में जैसे मैच हुआ, जीतना है तो जीतना है, मतलब क्लीन मतलब जिद आ गई, मतलब या खेलना है, छः घंटे की प्रैक्टिस करनी है तो करनी है, कुछ भी सोच लेते थे।
हम्म। हम्म।
तो वो जिद आगे चल के ये ट्रैफिक के अंदर ये क्यों नहीं हो रहा, भिड़ जाते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने बताया पीछे से सपोर्ट मिल जाती थी तो वो भी काम हो गया, तो और हौसला बुलंद हुआ।
हम्म। हम्म।
तो ये समाज सेवा वगैरह ये सारी चीज़ें उस जिद पने की वजह से भी आई। तो मेरे केस में थोड़ा सा डिफरेंट रहा। और स्पोर्ट्स में जैसे मैंने बताया मैं टेबल टेनिस चैंपियन था, देहरादून चैंपियन रहा, गढ़वाल रीजन चैंपियन, उसके बाद में यूपी शूपी भी खेला, नेशनल कोचिंग ली, फिर रोहिलखंड यूनिवर्सिटी चैंपियन रहा मैं अपने टाइम का, मुरादाबाद से मैंने बीएससी करी थी।
हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ें करियर में आपके धीरे धीरे ब्लड के अंदर आ जाती हैं कि आपके अंदर किलर इंस्टिंक्ट आ जाती है कि मुझे करना है, और वो जिदपना जो है वो आज भी बरकरार है।
सेवा करते हुए अधिकारियों से, सरकार से कभी भिड़ना हुआ है?
हाँ, ये शुरू शुरू में तो बहुत होता था कि जब हम लगाते थे तो कि ये यहाँ कैसे लगा लिया, क्या करा, फलाना करा, लेकिन जब उन्हें पता लगता था ये पाँच रुपये वाला है, ये तो आते थे पेट्रोलिंग के लिए, तो फिर उन्हें कहता था नहीं आपसे नहीं है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
<laughs> मैंने कहा अगर कुछ है तो बता दो भाई।
हाँ।
बोले नहीं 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 आप लगाते रहिए। उन्हें पता लगा यार ये आदमी, और फिर पास्ट भी पता लग जाता है केमिस्ट उनके अध्यक्ष थे, ये थे, सभी ने सहयोग करा। क्योंकि अगर ये पहली बार इंडिया में हो रहा था इस तरह का प्रयोग कि मैं पाँच रुपये लेके किसी को खाना खिला रहा था, तो जिज्ञासा सी भी थी लोगों के अंदर कि यार ये क्यों कर रहा है।
हम्म।
आज भी पूछते हैं क्यों कर रहा है भाई। <laughs> कुछ लोग तो मजाक की बात है, एक साहब आए बोले यार इसमें लगता है कमाई बहुत मोटी होगी।
हम्म।
<laughs> हाँ, ये ये हर इंसान वो सोचता है जिसने कभी दो रुपए डोनेशन नहीं दी होगी।
नहीं, इसमें, इसमें कई बार ये भी आता है कि भाई अच्छा इन्होंने कोई एनजीओ बना रखा होगा तो डोनेशन लेते होंगे, तो डोनेशन, डोनेशन से इनका चल रहा होगा, नहीं तो क्यों करेगा।
हाँ, वरना क्यों करेगा ये आदमी, क्यों करेगा, इसके क्यों कर रहा है ये आदमी।
बिल्कुल। हम्म।
तो अब मैंने आपने पूछा ना इरिटेशन, तो इरिटेशन नहीं होती इन सवालों से।
हम्म।
मैंने कहा सर एक बात बताइए, यहाँ पर मैं एक कमर्शियल कॉम्प्लेक्स में दुकान लेके बैठा हूँ, या हर आदमी कमाने के लिए बैठा है ना, ये प्रॉपर्टी डीलर हैं, ये चश्मे वाले हैं, ये बोले हाँ साहब चलो मैंने भी कमाने के लिए बैठा हूँ, लेकिन मैं खिला तो रहा हूँ, कमाने के साथ मैं खिला रहा हूँ।
हम्म। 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 ठीक बात है। हम्म।
और आपका सवाल है कि अब इसमें इनकम कितनी होती है, बहुत मोटी इनकम है, आप शुरू कर लीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
बोले यार मेहनत का काम है। अरे मैंने कहा साहब दुनिया मेहनत करके पैसा नहीं कमा पा रही है, मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, आप हर गली में लगवाइए, देखिए क्यों नहीं कर रहे।
तरीका बता रहे हैं, बिल्कुल। इसमें लेकिन कमाई है, इस बात से दोहराई नहीं है, लेकिन इसमें नेकी की कमाई है।
नहीं है।
हम्म।
अगर आप कमाई की सोच रहे हैं तो कमाई बिल्कुल भी नहीं है।
हम्म। नेकी की कमाई नहीं है?
नहीं, हाँ, नेकी, नेकी की कमाई अगर हम उसे मानते हैं, मैं, मैं उन चीज़ों को मैं अपनी मस्ती के लिए कर रहा हूँ।
हाँ।
लोग मेरे से कहते हैं आप सोशल सर्विस ये, मैं फिर वही आपके माध्यम से कह रहा हूँ, अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं कोई समाज सेवा के लिए निकला हूँ, बिल्कुल गलत। मैं यहाँ पे इसके माध्यम से लोगों को सिखा रहा हूँ सिविक सेंस।
हम्म।
जो मैंने यहाँ पर मेरा एम ये है, खाना तो मैंने उनको इसलिए दिया है कि तुम आओ, 500 आदमी मैंने सुधारे हैं वहाँ।
हम्म। हम्म।
वो आदमी इतने डिसिप्लिन्ड वे में गाड़ी लगाते हैं, अब आप ये लगाइए, जो पाँच रुपए का सिक्का हाथ में रखता है वो क्यों रखता है?
हम्म।
ये मेरे को कहाँ से आया? जब पेट्रोल पंप पे जाते हैं पूरा पेट्रोल भर जाता है, फिर आदमी जेब में हाथ डालता है, फिर कंगा निकालेगा, फिर उसके बाद अपना कार्ड देगा। अरे पीछे वाला खड़ा हुआ है यार, जब तेरा दो हज़ार रुपये का पेट्रोल था उसी टाइम तुम जब तक पेट्रोल पड़ रहा है या पाँच सौ रुपये का पैसे दे दो।
हम्म, ठीक बात है। तब तभी पेमेंट दीजिए। हाँ।
ये चीज़ हमने देखी अपने यहाँ।
हम्म।
तो आए, अगर वो चेंज है मेरी बराबर वाली दुकान पे रखी रहती है, अब वहाँ से चेंज लाइए, यहाँ कुछ नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
तो सबके हाथ में पाँच रुपये का सिक्का रहता है, डिसिप्लिन वे में लाइन लगती है, लाइन लगी हुई है मेरे ख्याल स्कूल में आपने लगाई होगी, आजकल के तो स्कूलों में शायद लाइन भी नहीं लगती।
ना, नहीं लगती जी।
वो लाइन मेंटेन करना, और वह अपने आप ही लगाते हैं वहाँ पर, आप कभी आगे देखिए सब प्रॉपर लाइन।
हम्म।
तो ये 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 चीज़ें मैंने समाज सेवा के साथ साथ उनको सिखाने के लिए कर रहा हूँ, सिविक सेंस। वो मैंने बताया ना, जो आपके दिल के अंदर भावना है कि मैं इसे कैसे बदलूं, यस मैं बदलने की कोशिश कर रहा हूँ वहाँ पर कि उनको वो चीज़ें देना चाह रहा हूँ, और मेरी सुनते भी हैं, इसलिए कि अगर आपको अच्छी चीज़ चाहिए, देखिए दाल चावल या रोटी, बाकी चीज़ें तो मेरी
हम्म। हम्म। आप ये मानते हैं कि जो आपने ये किया, चाहे मस्ती में किया, चाहे आपने आ- आपकी मदर से आपने इंस्पायर होकर के किया, उनकी इच्छा थी कि आप ऐसा कुछ कर दीजिए, और उससे आपको इतना ज़रूर मिला और नाम भी मिला, ठीक है जी। और इसके साथ साथ में क्या आपको लगता है कि इसने आपको एक ऐसे लेवल पे पहुंचा दिया जहां पर आज आपको अ, केंद्र की सरकार हो, राज्य की सरकार हो, तो वहाँ से भी आपको सम्मान इसी की बदौलत मिल रहा है या कोई और वजह से मिल रहा है?
नहीं, वजह तो यही है, आज की डेट में अनूप खन्ना जो पहचान है वो dadikirasoi है और कुछ नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं।
हम्म।
और सबसे बड़ा सम्मान तो अभी जी ट्वेंटी हुआ था, समिट जो हुआ था उसमें पूना के लिए वर्ल्ड से छः स्पीकर्स थे, उसमें एक मैं भी था।
हम्म। हम्म।
उसमें हमारा प्रोजेक्ट पूरा आ, किस तरह से होता है, क्या होता है, सारा डिस्कस करा गया वहाँ पर। ये बहुत
क्योंकि मैंने सुना है कि आपको फूड सिक्योरिटी पर बोलने के लिए बुलाया गया।
<laughs> बिल्कुल सही बात है।
अब फूड सिक्योरिटी का आपका पिछला तो कोई एक्सपीरियंस था नहीं, लेकिन फूड सिक्योरिटी का यहाँ पर जब आपको बुलाया गया तो वो क्या एहसास था?
<laughs> हाँ, जी जी ट्वेंटी में पहली बार फूड सिक्योरिटी
और क्योंकि क्योंकि जो कमाई की जो बात आई, देखिए दो तरह की कमाई है। कमाई है आपने पैसा कमाना है, और दूसरी कमाई है जिसको जिसकी मैंने अभी बात की कि नेकी की कमाई है और प्रारब्ध की कमाई है।
प्रारब्ध की कमाई है।
तो जो वो प्रारब्ध की कमाई थी आपकी, चाहे आपने वो पैसा नहीं लिया बल्कि जेब से लगाए, लेकिन उस प्रारब्ध की कमाई ने आपको जी ट्वेंटी की समिट के बीच के अंदर में एज अ स्पीकर पहुंचाया, विश्व को मतलब आ, लीड करने का एक मौका दिया।
हाँ, यस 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 बीस कंट्रीज में आपका मैसेज जा रहा है, इंडिया का जा रहा है।
जी।
अब वहाँ पे भी देखिए प्रॉब्लम एक्चुअली जब आप अपने हाथ से कोई काम करते हैं ना, तो ये ज़िंदगी में बहुत कुछ सिखाता है।
हम्म।
आज भी कभी सेमिनार्स वगैरह होते हैं तो फूड सिक्योरिटी में पूरी दुनिया में भूखमरी के ऊपर क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, इसके ऊपर डिस्कशन है।
हम्म।
तो 90 परसेंट वहाँ पर डिस्कशन का पॉइंट ये था कि इस कंट्री में इतने मर गए, इसमें ये, वहाँ फूड की ये रहा, ये रहा। मेरा अपना सिंपल सा कहना होता है, सर मैं आपका भी जो कुछ भी है, मैं अगर हज़ार रोटी आपको रोज़ाना की दे दूँ और आपसे बांटने के लिए कहूँ, शायद आप बांट नहीं पाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो सवाल रोटी का नहीं है, सवाल है डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसी क्या है आपकी।
हम्म। हम्म।
किसी भी कंट्री के अंदर कहीं पे भी, मैंने अपने वहाँ पे भी कहा था और हमेशा इस बात को मानता हूँ, पूरी दुनिया में खाने की कमी कहीं किसी जगह कोई कमी नहीं है।
हम्म।
महंगा सस्ता ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, मतलब इतना खाना तो मिल ही जाएगा कि एक आदमी भूख से ना मरे अगर आपकी डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसी सही है।
हम्म।
तो जहाँ हम एम आई टी यूनिवर्सिटी थी वहाँ की, पुणे की, वहाँ पर थे, तो मैंने वहाँ बोला था कि अगर यहाँ के सारे बच्चे एक एक रोटी ले आते हैं तो एक दिन बढ़ जाएंगी, दूसरे दिन फिर आपकी समस्या होगी बांटे कैसे।
हम्म।
तो खाने की समस्या दूर करने के लिए हमारी डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसी बहुत ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। dadikirasoi एक बहुत अच्छा मॉडल है कि जिसके अंदर हमने लोगों को एक तो जगह पता है कि अगर मुझे भूख लगेगी मुझे कहाँ जाना है, पहली चीज़।
हम्म। हम्म।
दूसरी चीज़, चाहे जहाँ किसी भी कंट्री का आप एग्जांपल लेते हैं, क्या वहाँ पे फाइव स्टार नहीं है, क्या वहाँ पे एम्बेसीज नहीं है, मतलब ऐसा तो नहीं है कि एक एक रोटी ना मिल सके। इंडिया का एग्जाम्पल जो है, मैंने वहाँ पे भी कहा, हमेशा कहता हूँ कि हमारे भारत में फूड सिक्योरिटी को लेके सबसे आज से नहीं, हमारे दशकों पहले से ही लोगों ने बताया कि आपके घर में पहली रोटी गाय के लिए, आखिरी रोटी कुत्ते के लिए और चींटी के लिए आटा डालते हैं।
हम्म, कुत्ते के लिए, हम्म।
आपने पार्क में देखा, चिड़ियों के लिए दाना अलग से जाता है।
हम्म।
हर आदमी कहीं ना कहीं किसी जानवर के लिए इसके लिए लगा रहता है। बिल्ली के लिए अलग से दूध डाल दिया, बिल्ली देगी।
हम्म।
हाँ, जहां आपका मन करता है कि ये कोई जानवर भी भूखा ना रहे, तो ये, ये भावना अगर आपके अंदर बचपन से रहती है तो किसी भी कंट्री के अंदर कोई भी आदमी कभी भी भूखा नहीं रहेगा। तो अगर आपको किसी भी फार्मूले को पूरी दुनिया में किसी जगह भूखमरी है, तो पहला फार्मूला तो भारतवर्ष का जो सनातनी हमारे <laughs> परंपरा
हम्म। तो यहाँ तो जगह जगह मंदिरों के अंदर, गुरुद्वारों के अंदर में लंगर चलते ही हैं, दिन रात लंगर चलते हैं।
लंगर चलते हैं, वहाँ पे भी चलते हैं, बाहर भी अगर देखा जाए तो।
हम्म।
मेरा यही वहाँ पर अभी आपको सुन के अच्छा लगेगा कि अभी ब्राज़ील में जो होने जा रहा है जी ट्वेंटी समिट, उसमें ये तो इस टाइम इंट्रोडक्टरी था हमारा, ये जो फूड सिक्योरिटी उसे मेन चैप्टर की तरह से एक्सेप्ट करा गया है, तो वहाँ पर और इसके ऊपर फर्दर डिस्कशन होंगे।
ओके।
और dadikirasoi का मॉडल जितने जी ट्वेंटी में लोग आए थे सबने बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करा था।
हम्म।
भाई सिंपल सी बात है, <laughs> हमने कोई, मैंने बताया ना रॉकेट साइंस नहीं,
dadikirasoi का मॉडल क्या प्रेजेंट किया आपने?
ये मैंने मेरा ये कहना कि कम्युनिटी अगर, अगर आपके हर एक से एक एक रोटी भी लेके अपने वहाँ पे एक जगह निश्चित कर दिए, देखिए मैंने क्या है इसके अंदर, कपड़े आपके पास पुराने हो जाते हैं, आपने वहाँ रख दिए, अगर आपके अच्छी कंडीशंस के हैं, मन से उतर जाते हैं तो फटते तो है नहीं, ब्रांडेड कपड़े तो वो सारे आपने वहाँ रख दिए।
मॉडल क्या?
शादी के लहंगे वगैरह जो शेरवानी वगैरह एक बार पहनता है शादी में, एक एक लाख डेढ़ डेढ़ लाख के, हर बार शादी में फिर वो बना के मेरे पास ही आ जाते हैं जो मुझे जानते हैं।
हम्म। <laughs>
मैं हर एक से कहता हूँ मेरे से ले जाओ, अल्टर करा लो भाई।
हाँ।
शादी में एक दिन के लिए डेढ़ लाख रुपए खर्च करना कहाँ की समझदारी है? कोई अच्छी चीज़ ले लो, कहीं घूमने चले जाओ डेढ़ लाख रुपए से तुम।
हाँ, ठीक, बिल्कुल ठीक है। हम्म।
economy में जा रहा हो, फर्स्ट क्लास में जाओ उस पैसे से।
हम्म, ठीक है।
I mean कहीं क्रिएट कुछ तो करो ना। अब आपने वो वेस्ट कर दिया तो मेरे पास पैंतीस चालीस लहंगे कुर्ते हो गए।
हम्म। हम्म।
तो अब ये ये चीज़ें मैंने वहाँ पर डिस्कस करके बताई उनको कि ये इजी मॉडल्स हैं। जिस जगह भुखमरी की समस्या है, आपने कोई जगह निश्चित कर दी कि इसी भूखे को खाना चाहिए, तो यहाँ पर आप कर सकते हैं, एक दो लोग वॉलंटियर्स आ जाए या हमारे जैसा कोई है, लेकिन करे आदमी दिल से वहाँ पर उस चीज़ को, तो कोई मुश्किल काम नहीं है। इस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन अगर पॉलिसी आपकी सही है तो कोई किसी कंट्री में कभी भूखा रह ही नहीं सकता।
डिस्ट्रीब्यूशन तो एक अलग चीज़ हुई। आपने कहा कि भाई जो dadikirasoi है, लोगों को ये पता है कि भाई यहाँ से खाना मिलेगा, ठीक है जी। ये तो बात हुई कि आप यहाँ noida के अंदर में इसको चला रहे हो और noida के एक स्पेसिफिक एरिया में आप इसको चला रहे हो।
ठीक है।
अगर यहीं से 20 किलोमीटर दूर, 25 किलोमीटर दूर ग्रेटर noida की तरफ चला जाया जाए, यहाँ से अगर दिल्ली की तरफ चला जाया जाए, अगर यहाँ से थोड़ा सा दूर और 200-300 किलोमीटर बाहर निकल जाया जाए, वहाँ के लोगों को तो dadikirasoi वहाँ पर अवेलेबल नहीं है।
हम्म I agree. हम्म हाँ,
वो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क और वो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल कैसे खड़ा हो?
देखिए देखिए देखिए, जब मैंने शुरुआत करी थी तब तो ये कह सकते थे, आज noida में ही कम से कम दस या बारह जगह लग रहा है। noida अथॉरिटी ने शुरू करा है अभी रिसेंटली, उन्होंने भी शुरू करा।
ओके, ठीक है।
देखिए ये माउथ पब्लिसिटी और एक दूसरे को देख के लोग करते हैं। ये मैं उन कंट्रीज की बात कर रहा हूँ जहाँ पर जी ट्वेंटी में जो हम लोगों ने डिस्कस करा था, वहाँ पर ये हुआ था कि एक कंट्री में कितने मर जाते होंगे, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, एक कंट्री के हिसाब से बहुत लंबी चौड़ी वो नहीं है कि अगर उनको दो दो रोटी भी मिल जाती तो शायद मरते नहीं, ये मान के चलिए आप।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मतलब वो फिगर दिखने में आपको लग रही है बहुत, लेकिन कंट्री के हिसाब से बहुत बड़ी फिगर नहीं है कि अगर वो कंट्री बीस हज़ार आदमी को भी खाना नहीं दे पा रही तो या तो करप्शन बहुत ज़्यादा है वहाँ पर, <laughs> ऐसा नहीं हो सकता।
नहीं है, हाँ। हम्म। बिल्कुल।
तो उनका तो ध्यान रखा ही जा सकता है, उनके लिए डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसी कुछ ना कुछ बनाई जा सकती है जिसकी वजह से डेथ ना हो एटलीस्ट।
हम्म। क्या आपको लगता है कि भारत की इंटरनेशनल मार्केट के अंदर ना इमेज ही ऐसी बना दी, क्योंकि वो जो फोटोएं खींचते थे फटे हुए कपड़ों में हैं और भाई
पहले मोदी जी के आने के बाद ये दस साल पंद्रह साल के बाद में ये सब नहीं है अब।
नहीं, अभी भी, अभी भी हम देखते हैं कि वो चांदनी चौक पर जा कर के जो खारी बावली का जो एरिया है, हाँ, हाँ, या फिर रेड लाइट के ऊपर पे कोई अगर मान लीजिए कि मांगने वाला है तो उसकी फोटो खींची, फिर दिखा दिया कि जी ये भारत है।
<laughs> तो ढूंढना पड़ता है, अब तो उन्हें ढूंढना पड़ता है कि ये कोई मिल जाए उसकी फोटो खींच ले। सर वैसे तो आप फोटो खींच लें, मैं अभी जापान भी होके आया हूँ, वहाँ पे भी मुझे ऐसे लोग मिले, इवन स्विट्जरलैंड में मिल गए थे।
हम्म। हाँ।
<clears throat> मतलब ऐसा नहीं है, ऐसे लोग जो एक्चुअली जो ड्रग एडिक्ट होते हैं वहाँ पे, वो ऐसी हालत में मिलते हैं वहाँ पर।
अच्छा। हम्म।
आप किसी भी विदेश में चले जाए तो आप किसको कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं वो अपने अपने हिसाब से होता है।
हम्म। हाँ, हाँ।
बट मैं इन चीज़ों को कहता हूँ भारत में अब ऐसा नहीं है। इवन अगर आप गौर से देखें तो जो आपका बाहर मेरा गाड़ी साफ करता है वही हमारे यहाँ प्रेस भी लगाता है।
हम्म।
तो एक दिन मैं जस्ट कैलकुलेट कर रहा था तो कोई छोटा मोटा जो सर्विस करता है उससे ज़्यादा कमाता है वो।
बिल्कुल।
अगर आप गौर करेंगे उसने कितनी गाड़ियाँ करता है, कितना करता है, और उसका मेंटेनेंस का नहीं है खर्चा।
हम्म। हम्म।
जो नौकरी कर रहा है उसको पेट्रोल का भी देखना है, मकान का भी देखना है, इसका भी देखना है, <laughs> उसको इनकम टैक्स भी नहीं है।
अच्छा, उसको इनकम टैक्स भी नहीं भरना।
तो तो भारत में स्थिति बहुत बदली है, बहुत ज़्यादा बदली है। और <clears throat> कहने के लिए तो है कि रोजगार नहीं है फला, वो पॉलिटिशियंस अपने हिसाब से कहते हैं, बट अब मुझे तो एंड्रॉयड फ़ोन के अलावा किसी का फ़ोन ही नहीं दिखता। मेरी मेट आती है वो भी अपने लगी हुई है, वो पुराने वाले काले छोटे फ़ोन कहाँ हैं अब, किसी के पास नहीं है,
हम्म। बिल्कुल, सभी के पास स्मार्टफोन्स हैं।
सबके पास स्मार्टफोन है।
हम्म, बिल्कुल।
कहाँ से भाई अगर ऐसी, और एक छोड़ी है, दो दो नंबर हैं, मतलब एक प्राइवेट, मतलब हमारे पास हो आपके पास हो समझ में आ रहा है, उनके पास भी, मैंने कहा तुम्हारे पास दो नंबर बोले रखने पड़ते हैं, मतलब कहाँ है, मतलब लगता है फिर कहने के लिए अच्छा है कि साहब बेरोजगारी है, ये है, इतने लोग ऐसे, इतने लोग ऐसे।
और सबके पास टीवी आपको, हाँ। हाँ। हम्म।
हाँ, बेरोजगारी, सरकारी नौकरी लोग चाहते हैं।
जब आपने ग्रेजुएशन क्लियर किया, बीएससी किया आपने, उस समय पर भारत कैसा था और आज भारत को कहाँ देखते हो आप?
हम्म। आ, उस समय मतलब हमें कभी ऐसा लगा नहीं कि नौकरी की इसकी, मतलब मैं अपनी बात करूं अगर, हमें जैसे आजकल के बच्चे बिल्कुल होता है कि हम क्या करेंगे, मतलब बहुत ज़्यादा इच्छाएं भी नहीं रहती। वो मेरा बेटा भी कई बार कहता है पापा आपके ज़माने में कोई अमीर भी होते थे क्या?
हम्म। <laughs>
<laughs> सब आपके बाद में हमारे पिताजी ऐसे थे, उन्होंने साइकिल पे चले, उन्होंने बोले जिससे भी बात करो, क्योंकि हमारी ज़रूरतें ऐसी थी नहीं, जितनी ज़रूरत थी उस हिसाब से भरपूर पैसा मिलता था और ना ही इतने खर्चे थे, तो मस्ती के साथ होता था।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
मेरे को याद है मेरे ढाई या तीन हज़ार रुपये से मेरे को सेवेंटी एट में, सेवेंटी सेवन, सेवेंटी एट में जब मेरी नौकरी लगी थी, ढाई हज़ार रुपये की लगी थी, और मतलब लेविश, बहुत अच्छी, बहुत होते थे मस्ती के साथ में।
हम्म। तो ढाई हजार उस समय पर बहुत होते थे।
स्कूटर खरीदा था हमने <laughs> सेकंड हैंड, तो मतलब वो भी एक लग्जरी थी।
हम्म। हम्म।
साइकिल होती थी पहले तो, साइकिल भी लग्जरी में आती थी कॉलेज जाने में, बट स्कूटर लिया वो भी।
हम्म।
तो आई मीन ज़रूरत उसी हिसाब से बढ़ती चली जा रही है। अब हमारी एज में जब अब आते हैं और आपने सवाल करा, तो अब जैसे बेटा है तो मो ब्लैंक का पेन ला के दे दिया उसने मुझे। मैंने कहा ये क्या है?
हम्म।
बोले पापा बड़ा अच्छा पेन है, आपके ऊपर अच्छा लगेगा। मैंने कहा इसकी मेरे को पहचान ही नहीं, मैं पहले दिन दुकान लाया अपने ऑफिस, तो वहाँ लड़कों ने को दिखाया। मैंने कहा भाई तो कितने का होगा? बोले पाँच सौ रुपये का तो होना चाहिए। <laughs> मैंने कहा बेटे इसमें फिगर और जोड़ दो, तो हमसे यूज़ ही नहीं हुआ वो।
हम्म।
ये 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 फ़र्क आ गया कि हमें तो वही अपना पुराना पेन आज भी अच्छा लगता है। अब पर्स देखिए उन लोगों के बच्चों के आजकल के सारे वो बढ़िया बढ़िया पर्स अपने जेब में रखोगे तो
हम्म। तो ये जो बदलाव है इसको आप पॉजिटिव मानते हो या क्या है?
ठीक है जी। अब वो हाँ, मैं बेटा अपना पर्स हाथ में रखता है।
वेस्टेज ऑफ
मैंने कहा जेब में क्यों नहीं रखते? बोले पापा ये पर्स जेब में रखने से ख़राब हो जाते हैं।
हम्म।
मैंने कहा हमारे यहाँ पिक्चर आई थी पाकीज़ा, उसमें एक डायलॉग था, इन्हें पैर आपके बड़े खूबसूरत हैं, इन्हें ज़मीन पर रखना ख़राब हो जाएंगे। <laughs> मैंने कहा तेरा पर्स है या पाकीज़ा के पैर है भाई?
<laughs> हाँ, ठीक है।
तो ये बदलाव यही है।
हाँ।
हमारे ज़माने में जिन पैरों को कहते थे, आजकल पर्स को कहते हैं लोग की खराब हो जाएगी।
हाँ, ठीक बात है।
तो
हाँ।
मस्ती है, जब आदमी के पास ज़रूरत से ज़्यादा पैसा आता है तो घड़ियाँ, अब घड़ी में लाइक he नहीं करता, टाइम देखना, इससे टाइम पता लग जाता है।
हम्म।
लेकिन पाँच पाँच लाख की और दस दस लाख की घड़ियाँ आप कहाँ खर्च करोगे, ये भी तो है ना।
हम्म।
अब छोटी गाड़ी हमें पसंद है, अब आपको लंबी गाड़ी दे दी जाए और यहाँ पे पार्किंग आपके बाहर और कहीं उसी में ढूंढता रहे आदमी, तो मैं तो कहता हूँ छोटी गाड़ी हो जाए, सबसे बढ़िया ऑल्टो थी हमारे टाइम की, <laughs> कहीं लगा दो कहीं।
हम्म। हम्म।
अब
अच्छा, मिडिल क्लास फैमिली के साथ एक दिक्कत आती है। मिडिल क्लास फैमिली के साथ कोरोना के अंदर भी ये बहुत बड़ी दिक्कत आई, क्योंकि मिडिल क्लास जो फैमिलीज़ हैं, भी आप और हम सभी एक मिडिल क्लास फैमिलीज़ हैं लगभग। मिडिल क्लास फैमिली के साथ ये दिक्कत आती है कि अगर वो परेशानी के अंदर है तो वो शायद झिझकेगा कि मैं यार पाँच रुपये वाली थाली खाने जाऊंगा, ठीक है, तो आसपास के लोग जब मुझे देखेंगे तो उनके दिमाग के अंदर में एक बड़ी पिक्चर बनेगी और मैं शायद उसको फेस नहीं कर पाऊँ। कोरोना के समय पर ऐसे बहुत सारे उदाहरण आए कि भाई ठीक है, लोगों ने नीचे जो तबका था, गरीब जो लोग थे उनको बांटा, वो लोग लेने भी चले जाते थे, लेकिन मिडिल क्लास फैमिलीज़ ने कभी किसी के आगे उस समय पर भी, उस बुरे दौर के अंदर भी हाथ नहीं फैलाए। क्या इस तरीके के आपके आसपास की सोसाइटी के अंदर में ऐसे क्या बहुत सारे उदाहरण नहीं मिलते होंगे कि यार ये मिडिल क्लास फैमिली है, लेकिन ये गुरूर जो आपने कहा ना स्वाभिमान, भाई पाँच रुपए में आपने सामने वाले को तो ये एहसास करवाया कि यार पाँच रुपए में मैं तेरे को ये दे रहा हूँ, फ्री नहीं दे रहा, ताकि तेरा स्वाभिमान जिंदा रहे। लेकिन वो पाँच रुपए का जो स्वाभिमान है वो मिडिल क्लास वाला आदमी खरीद नहीं सकता। उसको आप किस नज़र से देखते हैं?
मैं हर एक से कहता हूँ ये बात कि आप जैसे हैं ना, उसे दिखाने में कोई शर्म मत करो आप।
हम्म।
सन 2000 के आसपास की बात है, मेरे खर्चे थे, मेरे नुकसान बहुत हुए थे बिजनेस में,
हम्म।
तो मुझे गाड़ी भी होती थी मेरे पास में, तो पहले तो सबसे पहले दिन मैंने अपनी गाड़ी बेची
हम्म। हम्म।
और स्कूटर खरीदा।
हम्म।
ये भी है कि जिस टाइम गाड़ी खरीद बेची थी, एक लाख पाँच हज़ार की बिकी थी मेरी, उस टाइम पच्चीस हज़ार रुपये का स्कूटर आता था, अट्टा में जाके हाथ के हाथ खरीदा और उस स्कूटर से घर आया मैं।
हम्म। हम्म।
घर में उस दिन रात में बड़ा अजीब सा माहौल था, मिसेज भी, पापा मम्मी सब अजीब सा, जिस चारों तरफ।
हम्म। पूरा चारों तरफ सन्नाटा।
मैंने कहा हाँ, बच्चे भी बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
मैंने मैं मैं सिंपल सा था, मैंने मैंने कहा देखो मुझे असली और नकली की अब पहचान हो जाएगी, जो लोग मेरी गाड़ी वाड़ी के सोशल सर्किल में थे मेरे साथ वो अलग हो जाए, अच्छा ही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगले दिन मैं स्कूटर पे निकला और लोगों ने पूछा अरे खन्ना साहब गाड़ी, मैंने कहा यार बिक गई।
हम्म। हम्म।
बिक गई और बेचने में फ़र्क होता है, बेचता आदमी मर्जी से, बिकती मजबूरी में है।
मजबूरी में, बिल्कुल।
तो मैंने हमेशा इस वर्ड का यूज़ करा, मैंने कहा बिक गई।
हम्म।
उसके बाद में फिर मुझे वो रियलाइज़ करा, मैंने कहा कि अब बिज़नेस करना एक बहुत कहीं था, तो मैंने अपना मकान बेचा।
हम्म।
फिर एक हॉस्पिटल के अंदर शॉप ली चौबीस घंटे की।
हम्म।
चौबीस घंटे मेहनत करी, रात में ज़मीन पे सोते थे, सवेरे मेरे पिताजी आते थे, वो अपनी दुकान संभालते थे, फिर मैं अपने डेढ़ या दो साल मेहनत करी होगी। आपको अपने अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए।
हम्म।
दुनिया क्या कहेगी, कहती रहे यार, क्या फर्क पड़ता है इसमें।
हम्म।
आज मेरा बुरा दिन है, noida के अंदर सब लोग जानते हैं, मैंने दूध भी बेचा, घी भी बेचा, पनीर भी बेचा, सब जानते हैं इस बात को।
हम्म।
और जो पुराने लोग हैं, मतलब घर तक मैं दूध की थैली तक देने गया हूँ, can you believe it. तो वो आज भी मेरे से कहते हैं यार खन्ना जी आप बिल्कुल लॉटरी लग गई क्या?
हम्म।
<laughs> मैंने कहा लॉटरी का आएगी, जमीन से जुड़े हैं, आपको जो काम कर रहे हैं उसमें शर्म किस बात की भाई।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
आप मुझे कोई पैसे नहीं देने आ रहे हैं, मैं इस बात से शर्म कर रहा हूँ दुनिया क्या कहेगी, वो चार लोग क्या कहेंगे, कहते रहो भाई, मेरा घर थोड़ी चला दोगे आप लोग।
हम्म। हम्म। ठीक बात है। हम्म।
तो बेसिक चीज ये मैं उनसे भी कहता था, हमेशा कहता रहा हूँ, आप जैसे हैं। और असली बात वही है कि साहब जो मैंने मोबलैंक का पेन वाली बात बताई, हमेशा कहता हूँ कि अगर आप मर्सिडीज से उतर रहे हैं और आप पे सत्तर रुपए की चप्पल है, तो जो उतर रहा है वो सत्तर हज़ार की लगेगी, और आप साइकिल पे बैठ के जा रहे हैं सत्तर हज़ार की चप्पल पहन के, तो मैं कहूँगा ये सत्तर रुपए की है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल ठीक बात है।
किसको दिखा रहा हो?
हम्म।
और अंग्रेजी वही बोलता है जिसे आती नहीं है, <laughs> जिसे आती है वो क्यों बोलेगा?
हम्म, बिल्कुल। हम्म।
तो आप शो ऑफ के चक्कर में अपना आज मत खराब करो।
हम्म।
किसके लिए भाई? जो ठीक है, आपने हर बड़े आदमी को देखा, वो कहावत भी है कि घना वृक्ष हमेशा नीचे झुकता है, ये वो सारे डायलॉग जो हैं वो, वो इसीलिए है कि यार जब आपके पास सब कुछ है आप किसको दिखा रहे हो?
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
भगवान का दिया सब कुछ है, नहीं है तब भी कोई परेशानी नहीं, इसमें कोई शर्म कभी भी नहीं।
हम्म।
आप जैसे हैं, मैंने पहले इंटरव्यू की शुरुआत में कहा, आप जैसे हैं वैसे ही दिखने की कोशिश करिए और मस्ती के साथ जिंदगी जियो।
हम्म।
क्या रखा है इसमें शान दिखाने की मैं ये हूँ मैं वो हूँ, अरे कुछ नहीं हूँ यार।
हम्म।
<laughs> एक बात बताइए आप, सौ साल की जिंदगी होती है एवरेज, जो कि घट के अब रह गई है सत्तर अस्सी साल।
सत्तर अस्सी साल, बिल्कुल।
जो आने वाली जनरेशन की हरकतें देख रहे हैं वो पचास साठ साल में उतर रही है, अगर फिजिकल एक्सरसाइज वगैरह नहीं कर रहे तो यार इसको तो मस्ती से जी लो यार, इसमें भी आधी आधी जिंदगी तुमने टेंशन में निकाल दी, क्यों यार, क्यों?
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
मस्ती रहो, मस्त रहो, जो हो जैसे हो वैसे दिखाते रहो, और कभी किसी को धोखा मत दो, झूठ मत बोलो।
क्योंकि वो चीज़ है ना जी, बहुत शौक था मुझे सभी को खुश रखने का, हैं, पता जब तब चला जब ज़रूरत पड़ने पर खुद को अकेला पाया, हैं, तो
अकेला पाया। साथ बहुत मुश्किल से देते हैं लोग, इसमें कोई दो राय नहीं।
हम्म।
और अगर आप बहुत अच्छी पोजीशन पे हैं और आपके साथ भगवान ना करे कोई घटना होती है, कहना है बहुत उड़ो रहा था, देखो बहुत सही हो गया।
हम्म।
जब पतंग होती है ना तो नीचे खींचने वाले बहुत होते हैं, तो ठीक है, इट्स आप जो कर रहे हैं अपने दिल से कर रहे हैं, मस्ती से।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
इधर घोड़ा होता है ना, उसकी ये क्यों डाल देते हैं कि रोड पे देखता रहे भाई तू, सीधा देखना।
हम्म। और वो सीधा देखना है, इधर उधर नहीं देखना है।
वो अर्जुन को भी यही सिखाया गया था, चिड़िया की आंख देखना, बस तू इधर उधर देखा तो फिर।
लेकिन अब बड़ी एक चीज़ विडंबना है, देखिए, आप तो स्टूडेंट्स जो पेरेंट्स एसोसिएशन है उसके भी आप अध्यक्ष।
हम्म।
अब बहुत सारे ऐसे केस आते होंगे, फीस इतनी इंक्रीज हो गई, फीस दस हज़ार पंद्रह हज़ार प्राइवेट स्कूलों की बच्चों की फीस।
हाँ। नहीं, मैंने उस टाइम भी जो आंदोलन शुरू करा था 2009 की बात है, सबसे पहले भारतवर्ष में मैंने ही शुरू करा था वो।
हम्म।
समस्या फीस की नहीं थी।
हाँ।
मैं कहता हूँ आप पचास हज़ार रुपये फीस कर लीजिए, मेरी औकात होगी मैं एडमिशन लूँगा, नहीं होगी नहीं लूँगा।
हम्म।
समस्या यहाँ शुरू हुई कि मेरी औकात थी, मेरी कैपेसिटी थी, मैं पाँच हज़ार रुपये महीना फीस दूँ।
हम्म।
मैंने वो स्कूल सेलेक्ट करा अपनी सैलरी के हिसाब से, वहाँ पर बच्चे का एडमिशन हो गया।
हम्म।
दो साल बाद उसी स्कूल की दस हज़ार हो गई फीस।
हाँ।
ये गलत है।
हम्म।
मेरी तनख्वाह बढ़ रही है दस परसेंट, फीस बढ़ रही है पचास परसेंट, या वो गलत है।
हम्म। हम्म।
आप कोई सा भी फिक्स कर लीजिए, ठीक है, फैसिलिटी हॉर्स राइडिंग सिखा रहे हैं पैसे तो लेंगे ही, स्विमिंग सिखा रहे हैं पैसे तो लेंगे ही, बड़े बड़े स्कूल हैं, जिस तरह की आप दे रहे हैं एजुकेशन लीजिए, मेरी हिम्मत होगी मैं जाऊंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रॉब्लम यह है कि अगर मैंने दो हज़ार वाला स्कूल सेलेक्ट करा है या पाँच हज़ार या दस हज़ार, उसकी आपने बीस हज़ार कर दी, ये गलत है।
हम्म।
इनकी जो भी फीस रखी जाए दस परसेंट से ऊपर किसी स्कूल को अलाउ ना करा जाए गवर्नमेंट को।
हम्म।
मेरी लड़ाई यहाँ से शुरू हुई थी।
हम्म।
वो धीरे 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 फिर मैंने पी I L file करी थी इलाहाबाद हाई कोर्ट वगैरह में, चलता रहा, केस हार गए थे, वो एक अलग चीज़ है, क्योंकि इंडिपेंडेंट लेवल पे कितना, मैंने उस टाइम भी किसी से एक रुपये नहीं लिया था इन सारे कामों का।
हम्म।
<laughs> हाँ, हमारे वकील साहब थे, उन्होंने भी फ्री ऑफ कॉस्ट मेरा केस लड़ा था, <laughs> वोरा साहब थे।
अच्छा, अच्छा। हम्म।
तो सबका कंट्रीब्यूशन आप किसी भी अच्छे काम के लिए करते हैं, लोग अपना, मैंने बताया सहयोग अपने आप मिलता है, तभी आप आगे बढ़ पाते हैं इस तरह से।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो पूरे देश के अंदर अब भी चल रहा है आंदोलन तो इस तरह का। और अब जैसे दवाई का काम चलता था, मेरी दवाइयों की दुकान थी, 2015 में हमने dadikirasoi शुरू करी, उसी के छः महीने बाद ही मुझे पता लगा कि प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र, आपके माध्यम से फिर बताना चाहूँगा ये बात, पूरे देश में इसकी चौदह हज़ार से ज़्यादा ब्रांचेज हैं।
हम्म। हम्म।
हर एक को एक बार इनकी दवाइयाँ ज़रूर ट्राई करनी चाहिए, गवर्नमेंट की है। अगर मार्केट में चार सौ रुपये की कोई चीज़ है तो बहुत सस्ती आपको चालीस रुपये तक में मिल सकती है यहाँ से।
हम्म।
ब्लड प्रेशर की, शुगर की, हार्ट की, मतलब डिफरेंट जेनरिक मेडिसिन है आपको पूरे, हाँ, नहीं वो एक अलग है, वो अलग है।
जेनरिक, जेनरिक दवाइयाँ हैं। हम्म। दवा इंडिया के, दवा इंडिया अलग है और ये अलग है।
ये प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र, इनकी क्वालिटी मतलब आप आंख मीच के विश्वास कर सकते हैं गवर्नमेंट का उसके अंदर वो देख के लें जिसके ऊपर भारतीय जन औषधि केंद्र का मोहर लगी हो, स्टैम्प।
अच्छा, स्टैंप लगी हो, ठीक है।
वरना तो जेनरिक पता नहीं कितनी है मार्केट में, उनकी कोई गारंटी मैं नहीं कहता हूँ, बट इनकी गारंटी आप मान सकते हैं आराम से।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
<clears throat>
दवा इंडिया और प्रधानमंत्री अ,
वो प्राइवेट है और ये गवर्नमेंट की है, प्राइवेट है,
अच्छा, दवा इंडिया प्राइवेट है। अच्छा।
तो वो उनकी क्वालिटी वो बताएंगे, हम लोग इसको डील कर रहे हैं तो हम इसको मानते हैं।
हाँ, हाँ। ठीक है।
<clears throat> और जैसे ही मुझे पता लगा कि ये बहुत अच्छी है तो पूरे noida के अंदर पहला काउंटर हमारा ही खुला था वो।
अच्छा।
उसके बाद में लोगों को ये था कि भाई इतनी सस्ती है, चार सौ रुपये का पत्ता हो, कहाँ चालीस का, इसमें पता नहीं क्या हो। तो फिर मैंने लोगों को एजुकेट करना शुरू करा कि मान लीजिए आपका शुगर है, आप इसे खा के देखिए दो दिन, शुगर नाप लो, अगर ठीक आ रहा है तो मैं क्या लेना देना, आम खाओ <laughs> गुठली काय को गिन रहा हूँ कितने की है।
हम्म। हम्म। हाँ, ठीक बात है। हम्म। हाँ। हाँ, ठीक है।
इसी तरह से ब्लड प्रेशर की है, अगर आपने अभी खाया दो दिन तीन दिन ट्राई करिए, लोगों ने कहा ये तो बहुत अच्छी है।
हम्म।
धीरे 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 noida के अंदर इसके आज ऊपर वाले की कृपा से दवाइयों का भी है। तो वही रोटी कपड़ा और दवाई, पाँच रुपये में खाना, दस रुपये में कपड़े, कपड़े बेहतरीन होते हैं, लोग दूर दूर से आते हैं।
अच्छा।
अरे अब आप लेडीज़ के कपड़े, मजाक में कई बार कहता हूँ कि जिनकी दो बार फोटो खिंच जाती है ना, वो कपड़े मेरे को छे।
हम्म। <laughs>
शादी में अगर मेहंदी रात में किसी ने कोई पहन लिया तो अब तो दूसरी शादी में पहनी नहीं चाहिए।
पहनी नहीं जाएगी।
और इतनी महंगी महंगी चीज़ होती है, कई बार आती है, मैंने कहा मैडम इतना महंगा सामान मैं दूंगा किसे ये?
हम्म।
कहती है अब तो मैं दोबारा तो पहनना नहीं है मैं।
ठीक बात है।
<laughs> तो इस बहाने बहुत अच्छे अच्छे कपड़े आते हैं, तो लेडीज़ वगैरह को हरिजन बस्ती वगैरह से। अच्छा, सबसे बड़ी चीज़ क्या है, ये कपड़े के साथ भी आप देखिए, आप अगर आप अपने ड्राइवर को या मेट को आपने कोई साड़ी दे दी या कोई कपड़ा दे दिया, अपना सूट दे दिया ड्राइवर को, आपने उसे चॉइस नहीं दी।
हम्म। हम्म।
एक आम आदमी, एक लेडी कोई भी हरिजन बस्ती की है, चाहे झुग्गी में भी, उसके दिल में भी रहती है कि मैं चार चीज़ें में से एक पसंद करूं।
पसंद कर लो।
वो चीज़ हमारे यहाँ मिलती है, हम चॉइस बेचते हैं दस रुपये में।
हम्म। हम्म।
कपड़े तो एक अलग चीज़ रही है, अच्छा है बुरा है जैसा भी है, लेकिन जो चॉइस मिल रही है उसे, उसके चेहरे का सेटिस्फेक्शन देख लीजिए, बच्चे को साथ लाती है एक हरिजन बस्ती से, पहना पहना के देख रही है, तो मैं दूर से देखता हूँ, मैं सबको कहता हूँ, मैंने कहा ये है कमाई, कपड़ा नहीं है, कपड़ा तो उसे कहीं से भी मिल जाएगा, कोई भी दे देगा, लेकिन जब वो पहना रही है, उसको शौक आ रहा है।
हम्म। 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 हम्म, ठीक बात है।
हम और आप मॉल में जाते हैं अपने बच्चे को कैसा लग रहा है मेरा, <laughs> वो चॉइस होती है उसको, अपनी मर्जी का देख रही है, साड़ी पहन के देख रही है कैसा लग रहा है, तो उसके स-, ये, ये छोटी बात है ना, जब आप करते हैं ना चीज़ें, तब आपको इन चीज़ों में मज़ा आने लगता है।
हम्म। वहाँ चॉइस दिलवाते हैं। हम्म। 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 हम्म।
आपको लगता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, क्या कर रहा था, हम तो कपड़े देने की सोची थी, मिल क्या रहा है उसके बदले।
हम्म।
तो ये, ये, ये छोटी छोटी सी बातें वहाँ पर अच्छी लगती हैं।
और ये कलेक्टिव एक, अ, उसके साथ में है कि, हाँ, राइट, क्योंकि, क्योंकि सभी का इसमें सहयोग आया, तभी, तभी वो एक कलेक्टिव जो है वो चॉइस बनी कि भैया अब चॉइस के हिसाब से।
मैं अकेला तो कुछ भी नहीं हूँ, मैं तो सबका ही सहयोग है। मैं तो एक बानक हूँ जी, मैं तो एक बानक रह गया, मैं तो दाल चावल वाला हूँ।
हम्म, हम्म।
<laughs> बाकी जितना भी आप सब देख रहे हैं ये सबका सहयोग है और हर एक के पीछे होता है।
हाँ।
तो बहुत लोग हैं, आते हैं, कुछ कपड़े डाल जाते हैं, कुछ अब एक साहब है छब्बीस सेक्टर में रहते हैं, कभी नाम वगैरह बताने को मना करा हुआ है।
हम्म।
जब भी घी खत्म होने को होता है मैं उनको कहता हूँ तुम्हें कैसे पता लग जाता है?
अच्छा।
अपने आप पाँच सात डिब्बे डाल के जाए। तो जब भी लड़के कहते हैं अंकल अब घी कल परसों में मंगाना पड़ेगा, तो देखा एक दो दिन बाद मैंने कहा तुम्हें हमारे लड़के फ़ोन करते हैं क्या?
हम्म।
<laughs> हंसते हैं वो भी। <laughs> तो I mean ये कई बार होता है कि ऊपर वाला कैसे कर रहा है या उनको आइडिया है कि इतने टाइम चलता है तो मुझे जाना चाहिए, ये सब ठीक है।
हाँ भाई, इतना हमेशा एक साइकिल बन गया कि इतने दिनों के अंदर में ये यूज।
अब हाँ, अब जैसे अभी गर्मी बहुत हो रही थी, कैप्स हैं, मफलर है, ये अपने गमछे हैं, ये सब सब हमारे यहाँ फ्री दिए जाते हैं। तो देखिए कैप्स के इतने मेरी तरफ से कैप बांट देना खन्ना साहब।
अच्छा। हम्म।
अब देखिए मैं अब धीरे धीरे उनको देखता हूँ जो आते हैं। अब आप ये देखिए, ये भी एक कहानी है, सबको कैप पहनाई पहले दिन, अगले दिन फिर बगैर कैप के आ गए।
अच्छा।
हम पहचान में तो आ नहीं लगी इसको दिए नहीं दिए, उन्हें लगा ना यहाँ तो कैप भी मिल रही है, दोबारा फिर दे दी।
हम्म। हम्म।
फिर तीसरे दिन मैंने कहा यार इनकी वीडियोग्राफी करी जाए सबकी।
हम्म।
<laughs> पता लगा एक एक आदमी दो दो दिन, मैं कहा तुम्हें इसलिए दे रहा हूँ कि तुम गर्मी से बचो, तुम एक कैप के लालच में फिर गर्मी में ऐसे ही आ रहा हो।
हाँ।
तो फिर एजुकेट करा, मैंने कहा जो कैप में नहीं आएगा उसे खाना नहीं दूंगा। अब वो कैप लगा लगा के आने शुरू हुए, तो मेरी डुप्लीकेसी बचनी चाहिए।
अच्छा।
I mean हंसी मजाक के साथ में ये सब चीज़ चल रहा है।
हाँ, ठीक बात है, हाँ।
तो वही अपने एक फैमिली टाइप का होता है सबको। ये सारी सर्दी में आ, मंकी कैप्स बनाते हैं हम लोग, मफलर होता है, ग्लव्स होते हैं, सॉक्स होती हैं गर्म, सबको देते हैं।
हम्म।
नहीं मैं थोड़ी दे रहा हूँ, कोई भी आके कहना है सॉक्स मेरी तरफ से बांट दीजिएगा, ये मेरी तरफ से चलता है।
हम्म, हम्म।
मैंने बताया ना, आप अच्छा काम कर रहे हैं, दिल से अच्छा कर रहे हैं, ट्रांसपेरेंसी के साथ में कर रहे हैं, लोगों को।
लेकिन अभी एक चीज़ और आ रही है, जैसे अभी आपने कपड़ों की बात कही, मैं अभी कहीं एक ज्योतिष को सुन रहा था।
हम्म।
ज्योतिष कहता कि भाई आप अपने पुराने कपड़े अगर किसी को दे रहे हो, ठीक है, तो आप अपने शुक्र को कमजोर कर रहे हो।
<laughs> हमने तो पुराने ही पहने अपने, हमने और आपने उसे ज्योतिषी से कहना हमारे चाचा के लड़कों के कपड़े हमारे ही आते थे।
क्योंकि हाँ, तो तो क्या आपको लगता है, ये एक जनरल प्रोस्पेक्ट मैं जानना चाह रहा हूँ कि इस तरीके की जो बातें, जो मिथ बाजार के अंदर में फैलाते हैं लोग, ठीक है जी, चंद अ, क्योंकि ये तो उनकी कमाई का एक ज़रिया है कि भाई उन्होंने तो ज्योतिषाचार्य करना है, लेकिन आजकल देख रहे हैं कि इस चीज चीज तरह की बहुत सारी चीज़ें, ठीक है जी, आपको यूट्यूब पे, रील्स पे,
नहीं। नहीं, सब सब सोच के रहे हैं।
है ना?
अरे हमारे जमाने में जो बड़े बच्चों के कपड़े होते थे हम ही पहनते थे, किसके नहीं पहने।
हाँ।
मेरी सिस्टर है, उसके लड़के के कपड़े मैं जब वो नए ला के आती थी ना, मैं कहा जरा ढंग से, क्योंकि इसे मैंने यूज़ करना है।
हाँ। हम्म।
<laughs> तो उसको मैं डांटता था अपने भांजे को, मैंने कहा ये कपड़ा मेरे पास ही आना है अगले साल तेरा छोटा होने के बाद, तो इसमें कोई शर्म की बात ही नहीं है भाई।
हाँ, हाँ, ठीक है। हाँ।
इतने दस दस हज़ार पाँच पाँच हज़ार के कपड़े ले रहे हो यार तुम, यार इतने महंगे कपड़े हैं, इतने बढ़िया बढ़िया खिलौने हैं, साइ हाँ ये सब भी हमारे आते हैं।
हम्म।
साइकिल दे गया कोई, कोई खिलौने खिलौने आप सोच नहीं सकते कितने बढ़िया बढ़िया महंगे महंगे, वो भी देते हैं बच्चों को दस दस रुपए में, और खुश खुशी खुशी ले जाते हैं बच्चे।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
तो ये सब नहीं, कपड़े देने चाहिए, किसी के काम आने चाहिए इधर उधर। अच्छा एक बात बताइए, ज्योतिष महाराज से पूछने वाली बात है कि <laughs> कपड़े देने से बर्तन लेने में शुक्र कमजोर नहीं होते?
हाँ।
पहले हम कपड़े देके बर्तन लिया करते थे, अब तो बर्तन वाला भी नहीं आता ना, तो अब मेरे अलावा कोई साधन नहीं है, आपको मुझे ही देने पड़ेंगे।
बर्तन लिया करते थे, बिल्कुल। हाँ, अब अब नहीं आ रहा है। <laughs> इन सारी चीज़ों के ऊपर पे आप लोगों का भी जो भी पॉइंट ऑफ व्यू हो, जहाँ पर भी आपको लगता हो, इस वीडियो पर ज़रूर आप कमेंट कीजिएगा, अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी ज़रूर रखिएगा, क्योंकि इस पॉडकास्ट का नाम इसीलिए पॉइंट ऑफ व्यू है कि सभी इसके बीच के अंदर में अपना पॉइंट ऑफ व्यू इस चर्चा के अंदर में भागीदार हो सकते हैं। अब आप ब्राज़ील जाएंगे?
नहीं जाऊंगा नहीं जाऊंगा, ये बुलाने के ऊपर है, लेकिन हाँ हमारा उन्होंने एक्सेप्ट करा है।
अच्छा।
मेरे पास मेल आया है कि आपका ये जो मॉडल है ये अच्छा मॉडल है।
अच्छा। अच्छा मॉडल है। क्या आपको लगता है कि ये जो dadikirasoi है केवल noida से इसको और थोड़ा सा इसको बड़ा किया जाए, इसके साइज़ को और बड़ा किया जाए?
हाँ, ये जो हमारा है वैसे ऑल ओवर वर्ल्ड है इस समय, आपने सबको पूरी दुनिया में लाखों करोड़ों फॉलोअर्स हैं, इसमें कोई दो राय नहीं।
और अच्छा।
और किसी भी कंट्री जाते हैं तो जैसे सिंगापुर भी या कहीं भी सब लोग हमारे वीडियोस देखे होते हैं। अच्छा, इंडियंस की एक खासियत होती है, तो ये पॉपुलर तो उस तरह से बहुत है कंसेप्ट।
नहीं वो हाँ। हम्म।
अब सवाल आता है कि मैं इसे कितना बढ़ा सकता हूँ, तो लोग मेरे से जब कहते हैं तो मैं हमेशा वही कहता हूँ, इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, आप कुक लीजिए, खाना बनाइए, बांट दीजिए।
हम्म।
इसमें dadikirasoi, किसी ने मेरे से कहा कि हम dadikirasoi नाम रख सकते हैं। मैंने कहा नाम में क्या रखा है, चाचा की रसोई, ताऊ की रसोई, घर वाले की रसोई, <laughs> कोई भी नाम रख दीजिए।
हम्म, ठीक है। हाँ, ठीक बात है।
तो नाम में क्या रखा है, खाना हलवाई ने बनाना है, कुक ने बनाना है, आपने बांटना है।
हम्म। हम्म।
इसमें मतलब अनूप खन्ना का रोल नहीं है।
नहीं, इसमें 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 अ, नहीं, इसमें इसमें अ, मेरा कहने का और पूछने का तात्पर्य क्या है, जैसे हम देखते हैं कि एक कोई मठ बना या एक जैसे इस्कॉन का
मेरा ये मानना है, मैं एक लाइन में आपको क्लियर करना चाह रहा हूं, जो आप कहना चाह रहे हैं मैं शायद वह समझ रहा हूं। अनूप खन्ना अपने आप को फेमस नहीं होने देना चाह रहा।
हम्म।
अनूप खन्ना मर जाए, ये कंसेप्ट यहीं खत्म। और अगर आपने भी शुरू करा है, आपने भी शुरू करा है, आपने भी करा है, इसकी चार हजार ब्रांचेज हैं, उनकी चालीस हजार ब्रांचेज हैं अपने अपने नामों से, तो वो जिंदगी में खत्म नहीं होगा।
हम्म।
मेरा एम वो है।
नहीं, जैसे अभी इस्कॉन की हम बात करें या इस्कॉन के साथ में अदर मठ्स की अगर हम बात करें, बहुत सारे वो हैं, तो वो चलते हैं, लगातार ही चलते हैं।
हाँ हाँ,
जैसे निरंकारी है, ठीक है जी, राधा स्वामी है, तो वो पीढ़ियां दर पीढ़ी वो चलती आ रही है, वो प्रथा भी चलती आ रही है, वो लेगेसी भी चलती आ रही है।
मैं लोगों को ये कहता हूँ कि आप अपने अपने, जैसे मैं एक और इसके साथ में जोड़ना चाहूँगा, जब मेरी मदर की डेथ से पहले उन्होंने एक विल करी थी, मेरे से कहा था कि
हम्म।
उनकी डेथ के बाद उनकी चिता की राख किसी पेड़ में ज़रूर डाल देना, उस पेड़ की तुम पूजा करना,
हम्म। अच्छा हम्म ठीक है।
उस पेड़ को हमेशा जल देते रहना।
हम्म ये बहुत बड़ा भाव है जी। हम्म।
उस, इस भाव से आप कम से कम उस पेड़ को ध्यान रखोगे। अब बताइए, ये जो आज आप देख रहे हैं पेड़ लगाने सब चले जाते हैं, उसका ध्यान कोई नहीं रखता।
कोई नहीं रखता बिल्कुल।
उस पेड़ को आप जिंदगी भर, वो आपके खानदान का पेड़ माना जाएगा, आप हमेशा सेवा करेंगे,
हम्म। हम्म।
तो आप अपने तक तो सीमित हो गए ना। अब आप कहें कि ये कंसेप्ट मैं जंगल की तरह से डेवलप कर दूं तो ये बहुत हर एक के लिए पॉसिबल नहीं है।
हम्म।
मेरा अपना मानना है कि मैं जो काम कर रहा हूँ, बहुत, मैंने पहले दो काउंटर और भी लगाए थे यहाँ पर noida में, लेकिन मुझे सुबह नौ बजे से निकलना पड़ता था और फिर एज फैक्टर भी आ रहा था, फिर मेरे को यहीं पर इतनी फुर्सत नहीं मिलती।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और ये इसमें फूड क्वालिटी का बहुत बड़ा रोल है।
हम्म।
अगर मैं हल्दीराम या उनकी जैसे सबकी एक जैसी क्वालिटी होती है, उसके लिए फिर उस हिसाब से मैनेजर्स रखो। अब जैसे मान लीजिए ए टी सी, ए टी जी वगैरह का ये सब क्यों नहीं ले रखे मैंने, फिर एक <laughs> कुछ नहीं है।
अच्छा एटीजी एटीसी आपने नहीं लिए हुए।
मैंने कहा दान हमेशा चल के देना चाहिए, मांगी भी जाती है, हमें चाहिए भी नहीं, इतने पैसे चाहिए ही नहीं हमें।
ठीक। हम्म। हम्म। हम्म।
प्रॉब्लम यह है कि बस उसके बाद मैं अकाउंटेंट रखना, उसके बाद मैं अकाउंटेंसी करनी शुरू करो।
हम्म।
अब इतना आता ही नहीं, कोई भी आके कभी भी चेक कर ले, कोई चिंता ही नहीं। इधर आया, इधर सुबह आया, शाम खत्म, खत्म कहानी।
हम्म।
कोई भी आ जाए, हमें कोई चिंता नहीं है। हम मतलब हम उतना कमाने की सोच ही नहीं रहे इसमें जितना है।
हाँ ठीक बात है।
अब एसी आउटलेट खोला था मैंने यहाँ पर अपना, पाँच रुपए का पहला एसी आउटलेट था।
अ- अच्छा।
हाँ, कोरोना के बाद में अंदर ही बैठ के एसी के अंदर सबको टीवी शीवी सब लगा दिया, लेकिन उसमें थोड़ा सा एसी और टीवी बंद करना पड़ा कि लोग बारह बजे बैठते थे, दो बजे तक निकलते नहीं थे। <laughs> तो फिर मेरे को बाहर जो है कूलर वूलर लगवाने पड़े। मैंने कहा यार <laughs> ये तो आप मुसीबत हो गई है।
नहीं, हाँ। हाँ।
तो ठीक है, एक्सपीरियंस है, लेकिन मेरा अपना मानना था उन्हें कंफर्ट जोन पूरा मिलना चाहिए।
हाँ।
तो ज़्यादा जगह करने में आपको बहुत सारी चीज़ें, उसका कंट्रोल करना, फिर इसी में फिर मैं कहीं आने जाने लायक नहीं रहूँगा। तो मैंने बताया ना, मस्ती के साथ करना चाह रहा हूँ।
हम्म हम्म।
जो मैं काम कर रहा हूँ, मुझे इतना बड़ा भी नहीं सोचना। हाँ ये है, इसके माध्यम से मैं जो सीख दे सकता हूँ, जो अब मेरे को मोटिवेशनल टॉक्स के लिए बिट्स पिलानी या सेंट जेवियर्स वगैरह यहाँ पे भी, अभी बिरला इंस्टीट्यूट में भी लाया गया था, तो वहाँ जाके जब एक्सपीरियंस शेयर करते हैं बच्चे, बिल्कुल अपने जब आते हैं, वही जो आपने जिज्ञासा वर्ड यूज़ करा था कि उनके अंदर रहती है, अंदर से बिल्कुल कि या अंकल आप कैसे करते हैं, हमें भी <laughs> यार जब हमारी उम्र में आओगे ना तो ये सोचना कि एक बुढ़ा आदमी ये काम करता था <laughs> तो हमें भी करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
मैं पार्क में बैठ के ये सारी चीज़ें नहीं कर सकता जो मेरा साठ पैंसठ साल सत्तर साल का एक्सपीरियंस होने जा रहा है, उसमें ये ये नहीं कर सकता, सरकार ये नहीं कर रही, सरकार ये नहीं कर रही। यार हमारे पास भी तो एक्सपीरियंस है यार, क्यों नहीं शेयर करते, क्यों नहीं इन बच्चों से कहते कि ऐसा करना।
बिल्कुल हाँ। ठीक बात है। हम्म।
आप कभी पार्क में आइए तो मेरी मिसेज भी कह रही कहती है आप खाली नहीं।
हम्म।
अब वो बच्चे खेल रहे हैं, एक सिगरेट पी रहा था कोने में, मैं इधर आ भाई, एक तो ये पार्क है, तेरी उम्र नहीं, तेरा ये नहीं, और तू अब वो मिसेज कहने लगी आपको कुछ सूझता ही नहीं।
हम्म। हम्म।
तीसरे चौथे दिन ही बच्चे खेल रहे थे, वो कहने लगे अंकल वो देखिए वहां पर छुप के पी रहा है, वो उनसे शिकायत करने लग गए जैसे मैं उनका हेडमास्टर हूँ। <laughs> मैंने उसे बुलाया, मैं आज के बाद में दिखाई दिया ना तो वो डरने लग गया।
हम्म।
तो आप वो आता है अंकल नमस्ते, अपने हाथ दिखाता है मैं सिगरेट नहीं पी रहा हूँ।
हाँ।
मैंने कहा ये फर्क है, मिसेस को बोला।
हम्म।
मैंने कहा आप क्यों नहीं बता रहे हैं कि ये गलत कर रहा हो, अब गलत भी कर रहा हो तो साहब आंखों के शर्म तो करो कि कोई बुढ़ा आदमी कोई जा रहा है, तुम्हारे बुजुर्ग जा रहे हैं, तो उनके सामने फूफा ऐसे कैसे कर लेगा भाई तुम।
गलत कर रहा हम्म। तो जब स्कूल के अंदर में आप मोटिवेशन देने के लिए जाते हैं तो किस तरीके के बच्चों के सवालात आते हैं?
सवाल सबसे बड़ा यही कहते हैं, आप जैसे लोग राजनीति में क्यों नहीं आते, पॉलिटिक्स में आना चाहिए।
हम्म।
मैं कहता हूँ एक बार मैंने पॉलिटिक्स भी ट्राई करी है।
<laughs> दोबारा भी करनी चाहिए नहीं?
नहीं, मैंने इस बार वो भी इसीलिए करी थी कि जैसे आप जैसे मित्र हैं हमारे, एक बैठे थे, डिस्कशन हो रहा था, बोले अच्छे लोग चुनाव नहीं लड़ते। मैं अच्छे लोगों को वोट नहीं मिलते, सारा चुनावी जाति बिरादरी ये वो सब में इसमें बटा हुआ है।
हम्म। हम्म।
तो बातों बातों में निकली, मैंने कहा चलो इस बार ट्रायल करते हैं।
हम्म हम्म।
आपको लगता है कि मैंने कुछ अच्छे काम करे, स्कूल की लड़ाई लड़ी, फीस की लड़ाई लड़ी, ये स्पोर्ट्स के लिए मैंने इतना करा है, स्टेडियम में करा है, और ये रोटी कपड़ा और दवाई सब कुछ कर रहा हूँ।
हम्म।
ठीक है जी। तो 2012 में एमएलए की ये नॉमिनेशन कर दिया। तो उस टाइम कई लोगों ने कहा, मैंने कहा हारने के लिए लड़ रहे हैं, लोगों को बताना चाहिए कि ऐसे लोग भी हारते हैं। तो सबने मेरे से पूछा कि हारने के लिए कौन चुनाव लड़ता है?
हम्म।
तो मैंने कहा अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई थी तो सारे क्रांतिकारियों को पता था कि हमारे को शहादत देनी है, आज़ादी नहीं मिलेगी। आज़ादी मिली सौ साल बाद।
हम्म।
<laughs> मैं क्रांति की शुरुआत कर रहा हूँ भाई।
हम्म।
अच्छे लोगों को कितने वोट मिल सकते हैं, नहीं मिलते, इसका ट्रायल है।
ठीक बात है।
हजार से नीचे नीचे वोट थे।
अच्छा।
झुग्गियों से एक साहब खड़े हुए थे, वो ढाई हजार वोट थे, सबके मेरे से ज्यादा थे।
हम्म हम्म हम्म। तो पंजाबी एसोसिएशन के तो आप भी प्रधान हो।
<laughs> मैं पंजाबी खत्री समाज का भी अध्यक्ष हूँ, लेकिन मैंने उस उस लेवल पे नहीं, मैं उस लेवल पे लड़ा ही नहीं, मैं जाति बिरादरी के लेवल पे लड़ा ही नहीं था चुनाव।
तो हाँ। तो उन्होंने उन्होंने
मैं सिर्फ यही देखने के लिए लड़ा था कि आप अच्छे काम कर रहे हैं। आज की डेट में भी 500 आदमी रोज खाता है, मान लीजिए 15,000 लोग हैं, उसमें से आधे वोटर होंगे, लेकिन आप चुनाव में खड़े हो जाएंगे, आपको 500 वोट मिले।
हम्म।
तो आप राजनीति एक अलग ही चीज़ है। हम जो काम कर रहे हैं, अब आपने देखा सारी सरकारों को मजबूर हो गए, कोई दस रुपए में कर रहा है, कोई कोई दिल्ली में गौतम गंभीर जी ने बहुत अच्छा काम करा था, एक रुपए में उन्होंने खाना दिया था।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो लोग कहाँ से कंसेप्ट आया?
हम्म।
तो मैं मैं अपनी जीत यही मान रहा हूँ कि हमें देख के आज भी हम पाँच रुपए में दे रहे हैं, सरकारें दस रुपए में दे रही है।
हम्म। हाँ दे रही हैं हाँ।
मैं इसको भी इसलिए कह रहा हूं कि आपको भी पाँच रुपए में करना चाहिए। भी एक अनूप खन्ना जैसा छोटा सा आदमी, अदना सा आदमी पाँच रुपए में दे रहा है, तो आप सरकार के मालिक हो गए तो आपको तो पाँच की जगह ढाई रुपये में देना चाहिए।
बिल्कुल।
बट आदमी को मोटिवेट करने के लिए आप नहीं करोगे तो हम करेंगे, आपको मजबूर करेंगे इस काम को करने के लिए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। इस काम को करने के लिए वही जज़्बा होना चाहिए, वो स्पिरिट होनी चाहिए।
जज्बा होना चाहिए और कहीं तो शुरू करें ना। मेरा अपना मानना है कि पांच घर इधर और पांच घर इधर, पूरा देश तो सुधार नहीं सकता मैं।
हुँ।
अगर मैंने और आपने हर आदमी ने पांच पांच घर भी सुधार दिए अपने आसपास के, पूरा देश सुधर जाएगा, चेन चलती जाएगी।
हुँ। हाँ, तो वो चेन चलती चली जाएगी। हुँ।
तो ये मार्केटिंग की जैसे चेन होती है ना, <laughs> वो मार्केटिंग की चेन बनाने की कोशिश में हूँ, मस्ती के साथ, टेंशन मत लो।
हुँ, हुँ। उम, हाँ। हाँ। बिल्कुल।
और पॉलिटिशियन हमेशा टेंशन में रहता है, हमें कोई टेंशन ही नहीं है।
हुँ। वो लालच नहीं है, वो ग्रीड नहीं है।
हाँ, हम
शायद वहाँ पे कुछ और फैक्टर्स काम करते हैं, यहाँ पे एक फैक्टर काम करता है कि आपने तो समाज के लिए ही करना है। भई उसमें से
आपको सुन के बहुत अच्छा लगेगा और मैं तो प्राउड फील करता हूँ इस बात को कि माननीय विधायक पंकज सिंह जी जो हमारे यहाँ से पहली बार जब चुने गए थे
हुँ, हुँ।
तो उनका फ़ोन आया मेरे पास कि काउंटिंग पे मैं नहीं जाना चाह रहा, मैं dadikirasoi में खाना बांटना चाहता हूँ।
अच्छा।
किसी को नहीं बताया और सीधे dadikirasoi में आ गए और वहाँ काउंटिंग में उनकी ढूंढ हुई कि भाई कहाँ गए, तो पता लगा वो तो dadikirasoi में खाना बांट रहे हैं।
हुँ। हुँ।
तो उन्होंने वहाँ बांटते रहे, रिजल्ट के बारे में नहीं।
हुँ।
जब उनका वहाँ पे लोगों ने बताया कि आप जीत गए हैं तो वहीं से उनका प्रोसेशन पूरा जुलूस वगैरह, उनका विजयी जुलूस
अच्छा, dadikirasoi से चला।
dadikirasoi से। तो उन्होंने क्या करा, बात इसकी नहीं है कि उनकी भावना की कदर कर रहा हूं मैं, कि उनको यह आया कि मुझे अपनी ज़िंदगी की विधायकी की शुरुआत एक नेक काम से करनी चाहिए, उसके लिए मुझे चुना।
हुँ। हुँ।
मुझे इसमें कोई प्राउड नहीं, उनके उस भाव की बात कर रहा हूं कि ये भाव अगर पहले दिन से किसी नेता के दिल में आ जाए तो ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल।
और मुझे ये विश्वास है कि वो जितने भी अच्छे काम कर रहे हैं तो ये उस भाव की वजह से हो रहा है।
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
एक आदमी के अंदर भाव तो पैदा हुआ, ये मेरी बहुत बड़ी जीत है।
बिल्कुल।
कौन करता है वरना अपने जिंदगी की विधायकी की शुरुआत और वहां पे काउंटिंग की शुरुआत वो वहां से कर रहे हैं।
औ
बहुत बड़ी, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है।
देखिए, जो बात उन्होंने आपसे किसी एक सज्जन ने कहा ना कि भई यार कमाई बहुत है इसमें। <laughs> तो अब कमाई के मायने डिफरेंट हैं, ठीक है जी।
हाँ,
कमाई जो ये कमाई है, ये हर एक के नसीब की नहीं होती।
नहीं है।
पैसा तो मैल है, वो आज किसी की जेब में है, कल दूसरे की की जेब में वो चला जाएगा, ठीक है जी नहीं?
और शायद मैं ये आपके सामने इसलिए भी कह रहा हूँ कि मैंने शायद ही उनसे कोई काम कहा हो, आठ दस साल हो गए, तो मतलब कोई मतलब ही नहीं।
हुँ। वो कहते हैं ना जी कि बदन है मिट्टी का।
मुझे अच्छा लगता है कि जब वो, वो कुछ अच्छे लोग राजनीति में अच्छे काम करें, अच्छी भावना के साथ आए, तो यार ये हमारे लिए और क्या चाहिए, हमें और आपको और क्या चाहिए, पूरा देश सुधर जाएगा।
हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
सिर्फ राजनीति हम, हम नेता इसीलिए चुनते हैं कि अच्छे लोग, भाई हमारे जो काम नहीं हो रहे, जो काम हम नहीं कर पा रहे, इसलिए हम लोग आपको इलेक्ट कर रहे हैं।
हुँ।
अगर यही सारे काम फिर हमें
क्योंकि वहाँ पे एक्चुअली कंडीशंस है ना, आप हर काम खुद कर भी नहीं सकते।
कर नहीं सकते।
भाई अब गली के अंदर अगर नाली बनवानी है तो वो आप कैसे करोगे? उसके लिए परमिशन चाहिए।
कैसे करोगे? नहीं, अब ये हमारे वाले तरीके भी है।
<laughs> दस आदमी वो बंद तो जाएगी, लेकिन कल को उसके बंद होने का भी खतरा रहेगा जब तक कि वो म्युनिसिपल पार्टी से क्लियरेंस ना मिल जाए उसकी, है ना?
आप नहीं करोगे तो हम दस आदमी मिलके कर देंगे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी लिमिटेशंस उसके बीच में आ जाती हैं। आप ट्रांसफार्मर कैसे लगाओगे जी?
बिल्कुल सही बात है।
ठीक है, ये आप प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन ज़रूर हो, लेकिन वहाँ पे आप प्राइवेट गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी के ऊपर ट्रांसफार्मर आप अपना प्राइवेट नहीं लगा सकते।
बिल्कुल सही बात है।
तो वो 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 जो लिमिटेशंस को क्रॉस करने के लिए उन लोगों को इलेक्ट करके वहाँ पर पहुँचाया जाता है कि भाई
पहुँचाया जाता है। इसी तरह से जैसे यहाँ पे हमारे सांसद डॉक्टर महेश शर्मा, ये तो डॉक्टर थे हमारे साथ उस जमाने के।
हम्म।
चौरासी तिरासी में जब ये सीढ़ी के नीचे बैठ के प्रैक्टिस करते हमारे उस टाइम, आज भी हम जाते हैं तो कोई बदलाव नहीं लगता।
हम्म।
आई I mean mean, मेरे को राजनीति में हम लोग लकी हैं कि हम noida में हैं और हमारे इतने पुराने पुराने संबंध हैं इन लोगों से, बट ये बदले नहीं, ये बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
और देखिए, किसी को आठ लाख वोट मिल रहे हैं तो आठ लाख लोगों को संतुष्ट तो कोई कर ही नहीं सकता।
बिल्कुल।
और हमें ज़रूरत क्या है, हमें तुमसे चाहिए क्या भाई?
हम्म।
हमें आपसे चाहिए देश को सुधार दें। जिस जगह आपको पहुंचाया गया है, आपके पास था क्या?
हम्म।
स्कूटर पे चलते थे, आज भगवान की कृपा से सब कुछ है, तो आप देश को और समाज को, हमारे noida को सुधार दें।
हम्म। हम्म।
जो सजेशन हम लोग दे रहे हैं, सारे सजेशन मेरे माने जाएंगे ये भी नहीं मानता मैं।
हम्म, बिल्कुल ठीक बात है।
आपको कुछ अच्छा लगे इनमें से एक्सेप्ट कर लीजिए, नहीं अच्छा लग रहा सबकी सजेशन जरूर लीजिए।
हम्म।
हमें भी अच्छा लगता है जब हमने कोई सजेशन दिया, एक्सेप्ट करा। तो डॉक्टर महेश शर्मा भी बहुत बढ़िया आदमी है इस मामले में।
हम्म।
मतलब मैं हर पॉलिटिशियंस को ये कहता हूँ कि आप राजनीति में आ रहे हैं, सलाह सबकी लीजिए, अच्छे काम करिए, और जो अच्छे काम कर रहे हैं जितने भी बहुत सारे लोग हैं इस तरह के, उनकी राय लीजिए, उनसे समाज को आगे बढ़ाइए, आप खत्म।
हम्म।
और हमें चाहिए क्या यार, इस उम्र के इस पड़ाव में हम <laughs> बुढ़ापे में और क्या चाहिए आपको?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, बहुत बहुत बढ़िया और बहुत मज़ा आया जी आपसे बात करके, और काफ़ी कुछ डिस्कशन में सीखने को मिला, एक विज़न और नहीं मुझे <laughs> देखिए इसमें खिंचाई करने वाला कुछ नहीं था।
हाँ? अरे आप इतने सीनियर आदमी हैं, <laughs> आपने खिंचाई नहीं करी।
जब आप दिल से, लगन से, मैंने कहा ना, देखिए दो तरह की कमाई होती है, एक पैसे की कमाई है, एक प्रारब्ध की कमाई है। और जो प्रारब्ध की कमाई है वो उसका नतीजा और उसका रिजल्ट आपको दिख भी रहा है और मिल भी रहा है। जहाँ पर एक विधायक आकर के और अपने हाथ से खाना बांट रहा है, और जहाँ पे जी ट्वेंटी जैसे बड़े प्लेटफॉर्म के ऊपर पे आपको एज अ स्पीकर बुलाया जा रहा है, ठीक है जी, और वो भी dadikirasoi का मॉडल डिस्कस करने के लिए, और फूड सिक्योरिटी जिसका आपका कभी मुझे लगता है कि दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं था, कोई मतलब नहीं, ठीक है, तो वो जब डिस्कस करने के लिए बुलाया जा रहा है तो मतलब आपने एक वो एग्जाम्पल सेट किया, और जिस एग्जाम्पल के ऊपर पे गौतम गंभीर एक रुपए में अपनी रसोई को चालू कर रहे हैं, और ऐसे बहुत सारे नेकी की दीवार हमने देखा अभी ट्रेंड के अंदर आई कि लोग लियो जैसे ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं, लायंस जैसे जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं इंटरनेशनल लेवल्स के, उन्होंने ये नेकी की दीवार चालू की, शायद यहीं से एक कंसेप्ट उनके पास में निकल करके गया।
<laughs> जी दूर तो मतलब ही नहीं था, हमें क्या लेना था, सही बात जी। हाँ, बहुत अच्छी हाँ, बहुत हम्म, हाँ हाँ काफ़ी। बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं। हम्म। अरे।
तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, कोई ना कोई आदमी कहीं ना कहीं से इंस्पायर होता है और एक एग्जाम्पल जब सेट होता है तो वो एग्जाम्पल जो है समाज के अंदर में एक दिशा देने का काम करता है।
agri
वो दिशा देने का आपने काम किया, तो यहाँ खिंचाई वाला तो कोई <laughs> वो था नहीं। मैं इन्हीं आप आए स्टूडियो के अंदर और आपने तमाम जानकारियाँ हमारे साथ में, दर्शकों के साथ में शेयर की, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इन्हीं चंद लाइनों के साथ में मैं यहाँ पर इस पॉडकास्ट को यहीं रोकूंगा और हमें उम्मीद है कि हम इसी तरह की सीक्वेंस को और सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे और जल्द ही हम दोबारा भी, चूँकि dadikirasoi अगर जी ट्वेंटी में डिस्कस हो रही है और फूड ग्रेन अगर dadikirasoi वहाँ जी ट्वेंटी के अंदर डिस्कस हो रहा है, तो उस फूड ग्रेन और फूड सिक्योरिटी को हम अपने पॉडकास्ट के अंदर भी, अगले पॉडकास्ट के अंदर में ज़रूर डिस्कस करेंगे और उसको समझने की भी कोशिश करेंगे कि क्या-क्या होना चाहिए और किस तरीके से होना चाहिए, एक विस्तृत एक मॉडल।
बिल्कुल।
और इन्हीं लाइनों के साथ कि बदन है मिट्टी का, सांसें सभी उधार हैं, बदन है मिट्टी का, सांसें सभी उधार हैं, घमंड सिर्फ इस बात का कि यहाँ सभी किराएदार हैं।
वाह वाह वाह।
तो ये हमें सोचना चाहिए कि यहाँ पर चंद समय के लिए अपना समय व्यतीत करने के लिए हम इस धरती पर, इस धरा पर हैं और उस के अंदर में हम कितना अच्छा इस सोसाइटी को, इस समाज के लिए दे करके जा सकते हैं। जैसे एक पेड़ का आपने उदाहरण दिया, आजकल वैसे भी एक ग्लोबल वार्मिंग है, तो उसके प्रति भी हमारे जो विचार हैं वो बड़े अब खुल करके होने चाहिए और सभी को पेड़ ज़रूर लगाना चाहिए, ऐसा मेरा भी मानना है।
या।
और निश्चित तौर के ऊपर पे इस दिशा की तरफ हम कदम भी बढ़ाएंगे। लेकिन आप कहीं मत जाएं, क्योंकि पॉडकास्ट की ये जो सीरीज़ है ये लगातार जारी है और हम चाहेंगे कि ये पॉडकास्ट आपको कैसा लगा और इस पे आपके क्या व्यूज़ हैं वो ज़रूर आप पिन पॉइंट कीजिएगा, ताकि अगले जो भी पॉडकास्ट आएँ तो उसके बीच के अंदर में हम उनकी पूर्ति ज़रूर कर पाएँ। नमस्कार।